हेलो प्यारे बच्चों, स्वागत है आपका CLC के ऑनलाइन डिजिटल प्लेटफॉर्म पे, जहां CLC आपको प्रोवाइड कर रही है daily cum major test series. यानी अब इम्तिहान की अंतिम घड़ियां आ चुकी है। अब उस कहावत को सार्थक करने का समय आ गया है कि तेवर तो हम वक्त आने पर दिखाएंगे, तेवर तो हम वक्त आने पर दिखाएंगे, शहर तुम खरीद लो हुकूमत हम चलाएंगे। तो प्यारे बच्चों, आप समझ सकते हैं कि आपका अंतिम पड़ाव आ चुका है, एग्जाम निकट है, 45-50 डेज आपके एग्जाम के अंदर है और CLC की DCM daily cum major test series के द्वारा एक एक टॉपिक को गहराई से तैयार करने का समय आ चुका है। यानी आप टॉपिक को बिल्कुल अगर बायो है तो एनसीईआरटी की लाइन टू लाइन को थोड़ा समझकर, थोड़ा आसपास की लाइनें थोड़ा अच्छे से नोट से भी और एनसीईआरटी से दोनों से ही आप उसको तैयार कीजिएगा। किसी कंसेप्ट में, किसी पैराग्राफ में या क्वेश्चंस में आपके डाउट हैं तो टीचर से डिस्कस कीजिएगा। इसी प्रकार आप केमिस्ट्री का भी और फिजिक्स का भी जो डेरिवेशन रही है उसको आप तैयार कीजिएगा और डाउट पूछिएगा और पर्टिकुलर डेली से डेली टॉपिक की समरी तक एक एक लाइन आप तैयार कीजिएगा। और छह दिन बाद आपका जो मेजर है तो मेजर से घबराइएगा नहीं। हालांकि पूरी NEET का सिलेबस यानी जो आपका फाइनल एग्जाम होगा उसका सिलेबस मेजर में आ रहा है, यहाँ सेमी मेजर नहीं है, मेजर टेस्ट है, तो उसे घबराएगा नहीं। मेजर आपको इस ऐसे ही आप तो छह टेस्ट तैयार कर लो और संडे को केवल उन छह का रिवाइज करो। फिर ऐसे होते होते जब चौथा पांचवा मेजर आ जाएगा, पांचवा छठा मेजर आ जाएगा, तो स्वतः ही आपके नंबर इंक्रीज होना स्टार्ट हो जाएंगे। मैं कहता हूं कि इस समय आपके 350 या 400 नंबर भी मेजर में है और आप मेजर के नंबर्स को इंक्रीज करते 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 580 तक ले गए तो भी आपका एक अच्छी रैंक तक, अच्छी रैंक से आपका सिलेक्शन 100% होगा CLC. तो आज के DCM 12 में अपना जो टॉपिक है प्लांट डाइवर्सिटी सेकंड, यानी एनसीईआरटी का जो टॉपिक थर्ड है इलेवेंथ का, प्लांट किंगडम, यानी जहां डिवीजन थैलोफाइटा में algae, bryophyta, pteridophyta, gymnosperm, angiosperm तक, और उसके बाद प्लांट फिजियोलॉजी का first chapter transport in plant वो इंक्लूड किया गया है। इसके बाद जैसे आपके टॉपिक वाइज आगे टेस्ट होते रहेंगे। तो बेटा इस पेपर के अंदर एनसीईआरटी, एनसीईआरटी के बाद जो सराउंडिंग कुछ इंफॉर्मेशंस होती हैं या प्रीवियस ईयर में NEET 2013 से या उससे पहले एआईपीएमटी 2009 से ही, तो एआईपीएमटी 2009 से 12 तक और फिर NEET 2013 से 20 तक आपका वहां से भी क्वेश्चन इंक्लूड किए गए हैं जो प्रीवियस ईयर में आपके आए हुए हैं। एनसीईआरटी एग्जाम्पल के भी क्वेश्चन लिए गए हैं, कुछ सराउंडिंग इन्फॉर्मेशन भी ली गई है और एनसीईआरटी की लाइनें भी ली गई है। और इसी प्रकार आप इंफॉर्मेशन को तैयार कीजिएगा। एनसीईआरटी पढ़ने का मतलब होता है सराउंडिंग इन्फॉर्मेशन को आप तैयार करें और अंतिम अपने इम्तिहान के लिए तैयार हो जाएं। मेरे प्यारे बच्चों, मैं कहता हूं कि आप इतने कॉन्फिडेंट हो जाएंगे ये डेली टेस्ट देते देते, और उसके बाद चौथे पांचवें मेजर से आप अपना स्कोर इंक्रीज करने लग जाएंगे। और उसके बाद जब ये DCM पूरा हो जाएगा तो अपनी दंगल सीरीज चलेगी जिसमें दस आठ दस मेजर पेपर आपके लगेंगे और वो NEET पैटर्न पे, फुली NEET पैटर्न पे लगेंगे और 100% आपके एग्जाम के ओरिएंटेड ही होंगी, टाइमिंग भी वही रहेगी। तो उसके साथ फिर आप अपने आप के कॉन्फिडेंस को और इंक्रीज करने का एक अच्छा मौका CLC के साथ है। जितने भी और अच्छे बच्चे हैं, कुछ कोचिंग में लेट सिलेबस भी होगा, उन सब बच्चों को हमारे DCM के साथ आप जोड़ें, क्लियर, और बहुत अच्छे तरीके से टॉपिक को लाइन टू लाइन आप तैयार करें। तो देखिए प्यारे बच्चों, चलते हैं अपन DCM 12 के सॉल्यूशन के अंदर। तो देखिएगा यहाँ पर क्वेश्चन नंबर जो फर्स्ट है, Linnaeus classified plant kingdom on the basis of only two character that are stamen and carpel. Linnaeus ने पादप जगत को केवल दो लक्षणों जो कि पुंकेसर और अंडप के आधार पर वर्गीकृत किया था, उनका वर्गीकरण कहलाएगा। आप समझ सकते हैं कि लीनियस ने इनिशियली क्लासिफिकेशन प्रोवाइड किया था प्लांट का, और वो था आर्टिफिशियल क्लासिफिकेशन। तो आर्टिफिशियल क्लासिफिकेशन क्या है, एक अच्छा क्वेश्चन आता है NEET एग्जाम के अंदर कि artificial classification is when classification when classification based only one और टू मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर ओनली, कि जब पादपों का वर्गीकरण केवल एक या दो आकार के लक्षणों के आधार पर किया जाए, केवल एक या दो आकार की, वन और टू एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर, समझ रहे हैं। तो ये इनिशियल था। हालांकि इस क्लासिफिकेशन में अनरिलेटेड प्लांट भी कभी सेम ग्रुप में आ गई, डीमेरिट थी, बट लीनियस ने अपने क्लासिफिकेशन में दो बेसिस बनाए थे, नंबर ऑफ स्टेमन और लेंथ ऑफ कार्पल के बेसिस पे 24 क्लासेस उसने फॉर्म की थी। तो इसके अकॉर्डिंग आप समझ सकते हैं कि प्रैक्टिकल, ये प्रैक्टिकल नहीं है, आर्टिफिशियल ये करेक्ट आंसर है। लीनियस ने आर्टिफिशियल क्लासिफिकेशन प्रोवाइड किया था। नेचुरल, नेचुरल नहीं है, फाइलोजेनेटिक नहीं है। तो according this question answer will be second. Next आप देखिएगा question number second, a girdled plant may survive for some time but it will eventually die because. एक वलयीकृत पादप कुछ समय तक जीवित रहता है परंतु अंततः मर जाता है। आप समझ सकते हैं कि स्टेम में गर्डलिंग की जाती है, मेखलाकरण प्रयोग या रिंगिंग एक्सपेरिमेंट, गर्डलिंग। तो आउटर जो स्टेम का आउटर पार्ट है उसको रिंग फॉर्म में रिमूव कर दिया जाता है। तो आप समझ सकते हैं कि डाइकोट स्टेम में जो वेस्कुलर बंडल है, conjoint collateral open, conjoint collateral open है, और conjoint collateral open vascular bundle जहां आउटर फ्लोएम और इनर जाइलम, क्योंकि फर्स्ट ऑफ ऑल जब जाइलम फ्लोएम कनेक्ट हो और सेम रेडियाई पे हो तो वो आपका होता है conjoint collateral outer phloem inner xylem. और आप समझ सकते हैं कि open if cambium present between phloem xylem intrafascicular cambium, तो कॉन्जॉइंट कोलेटरल ओपन और these vascular bundle arrange in a ring, clear. और ये सिमिलर साइज के होते हैं, एक बिल्कुल वलय में ये रिंग में प्रेजेंट होते हैं। क्लियर? अब अगर अपन आउटर बार्क रिमूव करेंगे तो ये फ्लोएम रिमूव हो जाएगा। फ्लोएम रिमूव कर दिया अपने गर्डलिंग एक्सपेरिमेंट के थ्रू, और girdling experiment only dicot stem में ही पॉसिबल है, डाइकोट में ही पॉसिबल है। क्लियर? तो फ्लोएम अपन ने रिमूव कर दिया तो लीफ जनरली जो ग्रीन प्लांट है लीफ उनके सोर्सेज हैं, तो वहां फूड जो फॉर्म हो रहा है, तो आप समझ सकते हो कि जैसे अपन ने यहाँ गर्डलिंग एक्सपेरिमेंट कर दिया, यहाँ रिंगिंग एक्सपेरिमेंट कर दिया, तो यहाँ का जो पार्ट है वो स्वेलअप हो जाएगा, फूल जाता है अपर पार्ट, क्योंकि यहाँ फूड एक्युमुलेट हो जाता है। अब जो फ्लोएम ट्रांसलोकेशन के थ्रू जो ऑर्गेनिक सॉल्यूट्स हैं या शुगर्स हैं वो अंडरग्राउंड पार्ट रूट तक या स्टोरेज तक ट्रांसपोर्ट नहीं हो पाती है। तो यहां देखिएगा water will not move downward, ऐसा नहीं होगा। Clear? Water will not move upward, ऐसा भी नहीं होगा कि वाटर और मिनरल का अपवर्ड जो ट्रांसपोर्ट करता है वो जाइलम के थ्रू होता है। Clear? Sugar and other organic material will not move downward, तो शर्करा व दूसरे कार्बन पदार्थ नीचे क्यों नहीं जाएंगे, तो नीचे नहीं जा पाएंगे। क्लियर? तो आप समझ सकते हैं कि थर्ड आंसर आपका हो गया। Sugar and other organic matter will not move upward, upward तो जाते ही नहीं है, तो फोर तो वैसे भी नहीं हो सकता। क्लियर? तो आप समझ सकते हैं कि answer will be third. Next अपन देखते हैं question number three. Question number three देखिएगा, in which of the following all listed genera belong, निम्न में, निम्न में से किसमें दिए गए वंश शैवाल के ही एक ही वर्ग से हैं। ध्यान दीजिएगा बेटा, first of all kingdom Plantae होता है। Kingdom Plantae includes five division, और फाइव डिवीजन आपके हैं थैलोफाइटा, थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा, जिम्नोस्पर्म, एंजियोस्पर्म यानी स्पर्मेटोफाइटा। तो थैलोफाइटा डिवीजन में सब डिवीजन एल्गी, तो सब डिवीजन एल्गी में जो क्लासेज होती हैं generally multicellular algae classes Chlorophyceae green algae, Phaeophyceae brown algae और रोडोफाइसी रेड एल्गी। क्लियर? और उनमें जो एग्जांपल्स हैं वो जीनस है, उसमें स्पीसीज हैं। क्लियर? तो यहां देखिएगा कारा, ये तो ग्रीन एल्गी है, फ्यूकस ब्राउन और पोलिसाइफोनिया रेड। तो ये तो आप समझ सकते हैं कि सेम क्लास से पॉसिबल ही नहीं है। वॉल्वॉक्स ग्रीन है, स्पायरोगायरा ग्रीन है, क्लेमेडोनास ग्रीन है, तो ये तीनों ग्रीन एल्गी हैं। वॉल्वॉक्स, स्पायरोगायरा और क्लेमेडोनास तीनों ही हरे शैवाल हैं। Volvox colonial green alga, Spirogyra filamentous unbranched, Chlamydomonas unicellular form है, बट ये ऑल आर ग्रीन एल्गी और green algae belong class Chlorophyceae. Chlorophyceae में ये जीनस रिलेट हो जाएंगे। पोरफायरा, रेड एल्गी है, एक्टोकार्पस ब्राउन है, यूलोथ्रिक्स ग्रीन है, नहीं हो सकता। सार्गसम ब्राउन है, लेमिनेरिया ब्राउन है, ग्रेसिलेरिया रेड है, नहीं हो सकता। Answer will be second. Clear. Next आप देखिएगा क्वेश्चन नंबर फोर। तो देखिए बेटा कि अपन क्वेश्चन नंबर फोर की बात करेंगे तो bryophyta resemble algae on the following basis. Bryophyta किस आधार पर शैवाल से समानता रखते हैं? तो देखिए बेटा कि थैलोफाइटा से जस्ट अकॉर्डिंग इवोल्यूशन ब्रायोफाइटा है। अब ब्रायोफाइटा और एल्गी में क्या एडवांस कैरेक्टर है ब्रायोफाइटा में जो एल्गी में नहीं है? जैसे कि embryo formation first time bryophyta में, embryo formation absent in algae. आप समझ सकते हैं कि एल्गी में टिश्यू ऑर्गेनाइजेशन एब्सेंट होता है, ब्रायोफाइटा में प्रेजेंट होता है। Sex organ unicellular non jacketed होते हैं एल्गी में, sex organ multicellular jacketed. These are differences between algae and bryophyta because bryophytes are advance than algae. But आप समझ सकते हो कि जस्ट एल्गी वाज ब्रायोफाइटा तो कुछ सिमिलर करेक्टर भी रिसेंबल होते हैं। तो सिमिलर करेक्टर क्या होते हैं कि एल्गी में सिंपल थैलोइड बॉडी होता है, सरल थैलोइड है ना, बट आप जानते हो ब्रायोफाइटा में जो लिवरवर्ट होता है थैलस और राइजोइड, और उनका थैलस है डोर्सी वेंट्रल डाइकोटोमसली ब्रांच, तो थोड़ा एडवांस थैलस है बट थैलोइड बॉडी है, ऑटोट्रोपिक है, फोटोसिंथेटिक है। Clear. Lack of vascular tissue, vascular tissue है ही नहीं, root stem leaf, true root stem leaf है ही नहीं, सत्य प्रकार की जड़ तना पत्ती। तो यहाँ देखिएगा differentiation of the plant body, root stem and heterotrophic, ये पॉसिबल ही नहीं हो सकता है। Thallus like plant body, lack of vascular tissue, absence of root and autotrophic mode of nutrition, hundred percent सही है। थैलस के समान पादप शरीर, संवहन उत्तक की अनुपस्थिति, जड़ की अनुपस्थिति, स्वपोषी पोषण। तो यहाँ आंसर आपका क्या हो जाएगा, सेकंड हो जाएगा। तो जो फोर क्वेश्चन है answer will be second. Clear. और आगे देखिएगा थैलस लाइक प्लांट बॉडी सही है, प्रेजेंस ऑफ रूट गलत हो गया, और हेटेरोट्रोपिक तो आप जानते हो जड़ हो ही नहीं सकती, ब्रायोफाइटा में सत्य जड़ होती नहीं, और विषमपोषी पोषण तो पॉसिबल ही नहीं है। क्लियर। यहाँ फिलामेंटस बॉडी, फिर वो देखो वेस्कुलर टिश्यू आ गया, नहीं हो सकता है, और ऑटोट्रोपिक तो आ गया लेकिन वेस्कुलर टिश्यू नहीं हो सकता है। तो यहाँ आंसर आपका सेकंड हो गया। नेक्स्ट आप देखिएगा question number five, which of the following statement is incorrect for Pinus. निम्न में से कौन सा कथन पाइनस के लिए असत्य है? तो ध्यान दीजिएगा बेटा कि भाई पाइनस के लिए यहां पर रॉन्ग स्टेटमेंट क्या है, तो male and female cone are born on different tree, कि नर तथा मादा शंकु अलग अलग वृक्षों पर उत्पन्न होते हैं। आप जानते हैं कि पाइनस में मेल कोन और फीमेल कोन, मेल कोन और फीमेल कोन सेम प्लांट पे होता है, मोनोसियस होता है। NEET 2017 का क्वेश्चन है। और साइकस में male female cone different plant पे होते हैं, नहीं डायोसियस होता है, आप समझ सकते हैं। तो ये स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, फर्स्ट स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। बाकी सीड are not covered क्योंकि ओवरी वाल एब्सेंट, तो आप जानते हैं कि नेक्ड ओव्यूल तो नेक्ड सीड होता है, करेक्ट है। Pollen grain reduce gametophyte, four to six cell होता है, रिड्यूस गैमेटोफाइट है, लिमिटेड सेल का नंबर होता है, सीमित संख्या होती है, चार से छह कोशिकीय परागण होता है, जो नरयुग्मज होता है परागण होता है, और बीज अनावर्त है, ये भी सही है, ये भी सही है। और लाइफ साइकिल डिप्लोन्टिक, तो ये भी करेक्ट है। जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म जो स्पर्मेटोफाइटा प्लांट है वहां पर डिप्लोन्टिक लाइफ साइकिल होता है, क्योंकि डोमिनेंट प्लांट बॉडी स्पोरोफिटिक होता है, बीजाणुद्भिद। अल्टरनेट आपका गैमेटोफिट हाईली रिड्यूस्ड आता है, limited number of cells. Clear? तो इसके अकॉर्डिंग आपका क्वेश्चन का आंसर क्या हो गया, फर्स्ट। तो फिफ्थ क्वेश्चन में आंसर फर्स्ट हो गया। देखते हैं सिक्स क्वेश्चन, तो नेक्स्ट देखिएगा question number six, non motile male gamete are present in all of the three of which one of the following set. निम्न में से किस एक समुच्चय में तीनों में अचल नरयुग्मक यानी मेल गैमेट नॉन मोटाइल हो। क्लियर? तो ध्यान दीजिएगा, रिक्सिया में ब्रायोफाइट है, एंथ्रेजोइड मोटाइल होता है। रिक्सिया में तो जो एंथ्रेजोइड होता है पुमुणु होता है, मेल गैमेट मोटाइल होता है। ड्राइप्टेरिस साइकस पॉसिबल नहीं, एंथोसिरस, फ्यूनेरिया, स्पाइरोगायरा ये भी पॉसिबल नहीं है। जिग्नीमा वॉल्वॉक्स में तो उगेमी होती है, मोटाइल गैमेट होता है, हाइड्रिला नहीं। फाइकस और कैलोट्रोपिस बोथ आर एंजियोस्पर्म, और एंजियोस्पर्म में जो पोलन ग्रेन के अंदर जनरेटिव सेल होती है, जनन कोशिका में माइटोसिस होता है, टू मेल गैमेट फॉर्म होते हैं, नॉन मोटाइल होते हैं, और उनको फैसिलिटेट करती है पोलन ट्यूब, पराग नलिका लेके जाती है। तो फाइकस कैलोट्रोपिस तो क्या है, एंजियोस्पर्म है, ये बरगद है, ये आंख है, तो ये तो एंजियोस्पर्म है, नॉन मोटाइल होते होते हैं मेल गैमेट, बट वहां पोलन ट्यूब साइफोनोगेमी होती है। एंड स्पायरोगायरा, तो स्पायरोगायरा में तो आप समझ सकते हैं कि नॉन मोटाइल आइसोगेमी होती है, यानी both gamete are similar size और बोथ आर नॉन मोटाइल, तो non motile isogamy. Question of NEET 2013, APMT 2014, NEET 2013 और APMT 2014 का एक क्वेश्चन है, रिपीट क्वेश्चन है कि non flagellated isogamy, non flagellated isogamy किसमें होती है, स्पायरोगायरा में, जबकि आप जानते हैं कि both are flagellated and similar, तो फ्लैजिलेटेड आइसोगेमी किसमें होती है, क्लेमाइडोमोनास के अंदर। क्लियर? फिर आगे एनाइसोगेमी, यहाँ ऊगेमी होती है, बट यहाँ मेल गैमेट जो एंजियोस्पर्म और जिम्नोस्पर्म में मेल गैमेट नॉन मोटाइल होता है, जबकि ब्रायोफाइटा और टेरिडोफाइटा में मेल गैमेट एंथ्रोजोइड होता है, ब्रायोफाइटा का मेल गैमेट बाइफ्लेजिलेटेड होता है, कोमा सेप, और टेरिडोफाइटा में मल्टीफ्लेजिलेटेड और स्पिंडल सेप होता है। क्लियर है? तो आंसर आपका आ चुका होगा। क्लियर? नेक्स्ट अपन देखते हैं कि सिक्स क्वेश्चन में आपका आंसर फोर है, और अब अपन नेक्स्ट देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर सेवन, और सेवन क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट, तो ध्यान दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिएगा, read the following statement, find out the correct answer. निम्न कथनों को पढ़ो और सही उत्तर का आप चयन करना आपको बेटा। तो ध्यान दीजिएगा कि chlorella and spirulina are used as food supplement by space travellers. अंतरिक्ष यात्री क्लोरेला स्पाइरुलिना का उपयोग भोजन के रूप में करते हैं, मैंने क्लोरेला स्पाइरुलिना दोनों ही हो जाएंगे। ये अच्छा स्टेटमेंट एक बार एग्जाम में भी आपका आया था। क्लियर? और ये सीबीएसई 2009 और APMT 2014 का आपका क्वेश्चन है कि agar agar obtained from Gelidium gracilaria, कि Gelidium gracilaria both are red algae, और जिलेडियम ग्रेसिलेरिया का जो सेलवाल होता है सेलुलोज प्लस आप जानते हैं कि पॉली सल्फर एस्टर होता है, एल कैरागीन होती है, अगार अगार होता है, अगार अगार वहां से ऑब्टेन होता है जिलेडियम ग्रेसिलेरिया से, जैम जेली आइसक्रीम के फॉर्म में आपके काम में आता है, ये करेक्ट है, ये भी करेक्ट है। Cup shape chloroplast present in Chlamydomonas, Chlamydomonas में कप शेप का क्लोरोप्लास्ट होता है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सिंगल होता है, पायरेनोइड होता है। Zygotic meiosis is unique character of Thallophyta, Thallophyta में जो आते हैं फंजाई या स्पेशली थैलोफाइटा के अंदर अकॉर्डिंग फाइव किंगडम तो ओनली मल्टीसेलुलर एल्गी, पहले फंजाई भी इंक्लूड थे फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन से पहले, पांच जगत अवधारणा से पहले। तो आप समझ सकते हैं कि जो जनरली यूनिसेलुलर या कॉलोनियल एल्गी है, हैप्लोइड है, तो वहां जाइगोटिक मियोसिस होता है, जैसे कि क्लेमाइडोमोनास में, स्पायरोगायरा में और फंजाई में, इनमें सब में आप समझते हो जाइगोटिक मियोसिस होता है। तो ये यूनिक कैरेक्टर है। तो A B C D, yes, तो A B true, B B true, C B true और डी बी ट्रू, ये एक ही ऑप्शन है आपका, फोर ऑप्शन क्लियर। तो सेवंथ क्वेश्चन का आपका आंसर क्या हो गया बेटा, फोर क्लियर। अब आप नेक्स्ट देखिएगा क्वेश्चन नंबर एट, और एट क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट, टू वेरी डिस्टिंक्ट, आप समझ सकते हैं कि ये डिस्टिंक्ट है, two very distinct generation are found in the life cycle of, दो स्पष्ट अलग अलग पीढ़ियां, distinct generation, clear cut generation, alternation of generation present in. तो बैक्टीरिया में तो कोई प्लोइडी नहीं है, ना माइटोसिस है, ना मियोसिस है, यहां तो पॉसिबल ही नहीं है। स्पायरोगायरा यूनिसेलुलर है, सॉरी फिलामेंटस है बट हैप्लोइड है, स्पायरोगायरा में ओनली हैप्लोन्टिक लाइफ साइकिल है। वॉल्वॉक्स कॉलोनियल है, फर्न, फर्न टेरिडोफाइट है, तो ये बिल्कुल करेक्ट है। फर्न में जो डोमिनेंट प्लांट बॉडी होती है टेरिडोफाइटा में वो स्पोरोफिटिक होती है, और dominant plant body sporophytic two N highly organised होता है। Plant body differentiate into root, stem और leaves, plant body root stem leaves में डिफरेंशिएट होता है, टू एन होता है। आफ्टर वेजिटेटिव ग्रोथ, कायिक वृद्धि के बाद स्पोरोफिल्स बीजाणु परिणत जो रिप्रोडक्टिव लीव्स हैं वो आती हैं, स्पोरेंजी आती है, spore mother cell last cell आती है, स्पोरिक मियोसिस होता है तो हैप्लोइड स्पोर, और स्पोर के जन्म से फिर गैमेटोफाइट बनता है प्रोथैलस, तो वो फिर फ्री लिविंग होता है प्रोथैलस। अब आपका स्पोरोफिटिक हाईली ऑर्गेनाइज्ड और लेस ऑर्गेनाइज्ड आपका गैमेटोफिटिक अल्टरनेट, फिर वापस स्पोरोफिटिक, तो क्लियर कट वहां अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन आपका होता है। तो यहाँ आपका आंसर क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा। क्लियर। नेक्स्ट आप तो इन लाइफ साइकिल्स को इनको ध्यान से बेटा बहुत ध्यान देकर एनसीईआरटी को कवर करें बेटा। किसी भी पैराग्राफ में दिक्कत आती है तो मेरे व्हाट्सअप नंबर nine four six one three five seven nine four six इस पर आप डाउट भेज सकते हैं। आप सी एल सी एन हैं मोस्ट ऑफ, तो आप समझ सकते हैं कि दिन के टाइम पर आप साढ़े नौ दस बजे आप डाउट पूछ सकते हैं, और रात्रि को हमारा जो CLC का डाउट काउंटर होता है वो साढ़े सात से साढ़े आठ नौ बजे तक होता है। फिर अपना एक कैंप होता है, CLC की अपनी एक व्यवस्थाएं होती है, सारे बच्चे कैंप में बैठकर सेल्फ स्टडी करते हैं हमारे यहाँ बिल्डिंग्स के अंदर, और बहुत कॉन्फिडेंस के साथ पढ़ते हैं। मैं कहता हूँ कि DCM के दौरान अगर आप टॉपिक की लाइन टू लाइन क्लियर कर लें, समरी तक भी, और एक शॉर्ट थ्योरी बना ले, एक पेज की, ताकि आपको एक घंटे वापस देखना पड़े। और ऐसे करते जाएं आप, मेजर की टेंशन करें ही नहीं, और टॉपिक टॉपिक तैयार करते करते जो चौथा पांचवा मेजर आएगा थोड़ा थोड़ा रिवाइज करते फिर आपके मेजर में नंबर आना स्टार्ट हो जाएंगे, आपका कॉन्फिडेंस इंक्रीज होगा। लास्ट टाइम में आपका कॉन्फिडेंस इंक्रीज हो गया तो आप इस जंग को जीत जाएंगे। और सीएलसीएंस मेरे प्यारे बच्चों जो भी देख रहे हैं वो सीएलसीएंस होते हैं। मैं कहता हूं कि आप ए PMT जो 22 का पेपर है उसके अंदर एक अमिट छाप, एक बढ़िया रैंक के साथ आप बन जाएंगे डॉक्टर। बहुत सारे बच्चे अपने सपनों की ओर उड़ा, अंतिम उड़ान के ओर अपन बढ़ेंगे। क्लियर। नेक्स्ट अपन देखते हैं जो क्वेश्चन आपका नेक्स्ट है, तो देखिएगा next question, question number 9 आपका है। If psi W water potential है, साई एस सॉलिड पोटेंशियल है, psi P pressure potential, then the select correct equation. भाई साई डब्ल्यू जल विभव साई से अपन रिप्रेजेंट करते हैं साई। ये क्वेश्चन आपका आंसर है कि साई इसका प्रतीक है। फिर वाटर पोटेंशियल आप कहते हैं साई डब्ल्यू, और एकदम प्योर वाटर है, pure water, no any solute, pure water, pure solvent, तो maximum water potential, free energy maximum, psi W equals zero. If some solute added in pure water then solution, तो फॉर सॉल्यूशन इन केमिस्ट्री तो साई डब्ल्यू बराबर psi S. But in living system या biological system for cell, plant cell, close system, तो क्लोज सिस्टम में जब एक्स्ट्रा वाटर आपका जाता है तो आप समझते हैं for a cell psi W equals to psi S, always negative होता है, solute potential plus psi P, तो ये आपका इक्वेशन हो जाएगा। तो यहां देखिएगा साई डब्ल्यू और psi S plus psi P, according this question answer will be second. तो आपका नौवां क्वेश्चन है उसका आंसर सेकंड है। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं, टेंथ क्वेश्चन में। अब नेक्स्ट देखिएगा बेटा question number 10, which one of the following is incorrect regarding facilitated diffusion. निम्न में से कौन सा सुसाध्य विसरण के संदर्भ में सही नहीं है? फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन आप समझ सकते हैं, एनसीईआरटी ने लिख रखा है, सेलेक्टिव नेचर स्पेसिफिक है, सेलेक्टिव नेचर है, करेक्ट है। डिपेंड ऑन एनर्जी ये रॉन्ग है। ट्रांसपोर्ट सेचुरेशन करेक्ट है। रिक्वायरमेंट ऑफ प्रोटीन करेक्ट है, यानी चयनात्मक है, विशिष्ट है, ऊर्जा पर निर्भर नहीं हो सकता। बाकी परिवहन संतृप्तता है और प्रोटीन की आवश्यकता होती है। भाई जनरली देखो mean of transport across the membrane, तो mean of transport, mean of transport परिवहन के माध्यम पढ़ते हो ना बेटा, two type, passive transport, active transport. तो मेन पैसिव मतलब एनर्जी कंज्यूम नहीं होगी, एटीपी खर्च नहीं होगी, एनर्जी की कोई रिक्वायरमेंट नहीं होगी। एक्टिव एनर्जी की रिक्वायरमेंट होगी, because it is downhill transport, Higher concentration region to low concentration region, it is uphill transport against concentration gradient. फिर जो पैसिव है डाउन हिल है, जहां एनर्जी की रिक्वायरमेंट नहीं है, ये दो टाइप का है, सिंपल डिफ्यूजन और फैसिलिटेड डिफ्यूजन। तो फैसिलिटेड भी है तो पैसिव टाइप ही ना, आप समझ रहे हैं। फिर simple diffusion not depend on living system, simple diffusion living system पे डिपेंड नहीं है, यानी मेम्ब्रेन इसेंशियल नहीं है। बट जो फैसिलिटेड डिफ्यूजन है वहां पर मेम्ब्रेन इसेंशियल है, डिपेंड ऑन लिविंग सिस्टम। तो फैसिलिटेड डिफ्यूजन होता किसका है कि ऐसे सब्सटेंस जो कंसंट्रेशन ग्रेडियंट ऑलरेडी प्रेजेंट है, हाई टू लो ही होना है, डाउन हिल ट्रांसपोर्ट ही होना है, बट आप जानते हो कि मेम्ब्रेन उसको अलाउ नहीं कर रही है, और वो आपके हाइड्रोफिलिक सब्सटेंस, जल स्नेही, जलरागी, पोलर सोल्यूट्स जो ऑर्गेनिक है और तो large size organic glucose amino acids. तो जब रिक्वायरमेंट होती है तो स्पेसिफिक प्रोटीन की रिक्वायरमेंट होगी, स्पेसिफिक प्रोटीन उसको फैसिलिटेट करेगा। तो आप समझ सकते हैं कि बाकी करेक्ट है बट आप सेकंड क्या है, इनकरेक्ट है, तो answer will be second. Next question देखते हैं, question number 11। In the diagram given above, some of the algae have been labeled as A, B, C. These algae are respectively correctly identified. कुछ डायग्राम आपको एनसीईआरटी के दिए गए हैं और आपको इन एल्गी को पहचानना है। क्लियर? तो आप समझ सकते हो कि ये तो देखो कॉलोनियल एल्गा है और colonial unicellular colonial form generally green algae में ही है, बाकी ब्राउन एल्गी में तो यूनिसेलुलर फॉर्म प्रेजेंट है ही नहीं। तो ये वॉलवॉक्स, वॉलवॉक्स है कॉलोनियल ग्रीन एल्गा, ये पॉलीसाइफोनिया रेड एल्गी है, ये लेमिनेरिया है। तो Volvox, Polysiphonia, Laminaria, third answer आपका हो गया। एनसीईआरटी में आप देख लें, तीनों डायग्राम आपको दे रखे हैं बेटा। क्लियर? तो देखिए स्टूडेंट नेक्स्ट अपन देखते हैं क्वेश्चन नंबर 12 है। The needle like leaves, reduce surface area, thick cuticle, sunken stomata, characteristic feature of the which group of plant. तो जनरली आप देखते हो कि सारे कैरेक्टर्स जनरली मेनली किससे मैच होते हैं, जिम्नोस्पर्म, अनावर्त बीज। जिम्नोस्पर्म में जो पाइंस होते हैं या निडल लाइक लीफ, सुई आकारी पत्तियां, जो पाइंस होते हैं, इधर आप देख सकते हैं कि जहां अपन जाएं कोनिफर्स फॉरेस्ट पर, यानी टेम्परेट रीजन से हाई पे जाएं, शिमला में जाएं इधर है ना, तो वहां आप देख सकते हैं बेटा कि जो कोनिफर प्लांट होते हैं उनमें निडल लाइक लीफ होती है, reduce surface area, thick cuticle होता है, सनकेन स्टोमेटा होते हैं। क्लियर? तो ये जीरोफाइटिक एडेप्टेशंस हैं। नेक्स्ट अपन देखते हैं question number 13, recognise the figure and find out the correct matching. दिए गए चित्र को पहचानी, सही सुमेलित को चुनी। आपको दिया गया डायग्राम है ना, थैलस है, लीवरवर्ट का थैलस है, लीवरवर्ट थैलस, और thallus of liverwort dichotomously branch dorsiventral है। डोर्सीवेंट्रल ये देखिएगा डोर्सल सरफेस होती है जहाँ राइजोइड्स होते हैं, और आप जानते हैं वेंट्रल सरफेस भी होती है। क्लियर? मतलब डोर्सल ग्रीन है, आप समझ रहे हैं कि फिर वेंट्रल पे वो है। क्लियर? अब आप ध्यान दीजिएगा कि ये सेक्स ऑर्गन आते हैं, तो ये आर्किगोनिया का नंबर दे रखा होता है, आर्किगोनिया जो फीमेल सेक्स ऑर्गन है, तो ये आर्किगोनियोफोर है, आर्किगोनियोफोर, ये एंथ्रिडियोफोर और ये एंथ्रिडिया है। तो ये आर्किगोनिया नंबर एट संख्या में आठ है और ये एंथ्रिडिया, क्लियर। तो यहाँ ए आर्किगोनियोफोर है, बी एंथ्रिडियोफोर है, स्त्रीधानीधर और पुधानीधर है, क्लियर, करेक्ट है। मार्केंसिया है, डायोसियस है, मार्केंसिया का फि-, ये फीमेल थैलस है, ये मेल थैलस है, क्लियर। तो ये आप समझ सकते हो अच्छे से एनसीईआरटी में देख सकते हो। नेक्स्ट आप देखिएगा question number fourteen, for a solution at atmospheric pressure water potential. अभी मैंने कहा था कि प्योर वाटर, एकदम प्योर वाटर है तो मैक्सिमम फ्री एनर्जी, और प्योर वाटर की काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम है तो मैक्सिमम वाटर पोटेंशियल जीरो, ठीक है। अब आप कहेंगे कि आपने थोड़ा सा सोल्यूट ऐड कर दिया तो फॉर ए सॉल्यूशन, तो सॉल्यूशन के लिए इक्वेशन हो गया साई डब्ल्यू बराबर साई एस, क्लियर। तो साई डब्ल्यू किसके इक्वल हो गया, साई एस, और साई एस ऑलवेज नेगेटिव, और more negative less value, more negative less value, जितना नेगेटिव होगा लेस वैल्यू होती जाएगी माइनस के अंदर। तो यहाँ आपका आंसर क्या होगा, फोर। तो जो आपका फोर्टीन क्वेश्चन है उसका आंसर क्या है, फोर। नेक्स्ट अपन देखते हैं बेटा फिफ्टीन क्वेश्चन। तो जो फिफ्टीन क्वेश्चन है देखिएगा, fifteen question, find out the incorrect pair, गलत युग्म को आपको छांटना है। Polysiphonia, red algae, haplodiplontic life cycle correct है। जनरली एल्गी के अंदर ग्रीन एल्गी में, क्लेमाडोनास में, स्पायरोग्राम में हैप्लोन्टिक होता है। बाकी अपन कहें कि ब्राउन एल्गी और रेड एल्गी में जनरली हैप्लोइड एल्गी होते हैं, वहां हैप्लोडिप्लोन्टिक, केवल फ्यूकस को छोड़कर, ठीक है। तो पोलिसाइफोनिया में हैप्लोडिप्लोन्टिक है, फ्यूकस में डिप्लोन्टिक है, करेक्ट है ये भी। पीछे आपका आंसर में दे रखा बहुत अच्छा क्वेश्चन है। यूलोथ्रिक्स हैप्लोन्टिक है, बट यहाँ एक्टोकार्पस के लिए डिप्लोन्टिक दे दिए, इनकरेक्ट है। एक्टोकार्पस के लिए हैप्लोडिप्लोन्टिक है। आप समझ सकते हैं कि एक्टोकार्पस के लिए क्या भी हैप्लोडिप्लोन्टिक। तो यहाँ पर आपका जो फोर आंसर आपका हो जाएगा फिफ्टीन क्वेश्चन का। अ, फिर आप देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्सटीन, और सिक्सटीन क्वेश्चन जो आपका है, अ, facilitated diffusion is a transport of molecule across the membrane which, तभी मैंने आपको बता दिया सुसाध्य विसरण, झिल्ली के आर पार जो परिवहन है। तो देखिए कि फास्फोलिपिड की बायलेयर है और यहाँ ये हेड है, ये टेल है जो हाइड्रोफोबिक। अब आप जानते हो कि ये, अ, मेम्ब्रेन कभी भी हाइड्रोफिलिक सबस्टांस की कंसंट्रेशन ऑलरेडी प्रेजेंट है, हाई कंसंट्रेशन से low concentration, concentration gradient already present, but ये उसको अलाउ नहीं करेगा। तो किसको अलाउ नहीं करेगा, हाइड्रोफोबिक ना, हाइड्रोफोबिक को तो अच्छे से करेगा। हैव हाइड्रोफिलिक नेचर, तो शुगर एमिनो एसिड, शर्करा और एमिनो अम्ल जो जलरागी प्रकृति रखते हैं, पोलर सोल्यूट होते हैं, तो उनको फिर फैसिलिटेड डिफ्यूजन करवाया जाता है। Have not a constant gradient, नहीं भी कंसंट्रेट ग्रेडियंट तो होता है, क्लियर। और हैव नॉन पोलर नेचर, नहीं, पोलर नेचर इनकी होती है। तो आप समझते हैं यहाँ क्वेश्चन क्या हो जाएगा, सेकंड का आंसर हो जाएगा। अब आप देखिएगा नेक्स्ट इसका देखिएगा बेटा, तो नेक्स्ट अपन देखते हैं 17 क्वेश्चन, और 17 क्वेश्चन क्या कहता है, गेमी आर। तो गेमी अभी जो आपने पीछे थैलस देखा था, फीमेल थैलस और मेल थैलस, आर्किगोनिया और female thallus and male thallus Marchantia में। तो मार्केंसिया का जो डोर्सी वेंट्रल पृष्ठाधारी डाइकोटोसोनी ब्रांच आपका थैलस था, उस थैलस में डोर्सल पे वहां पर थी जेमा कप। तो जेमा कप रिसेप्टिकल, उसमें गेमी मल्टीसेलुलर एसेक्सुअल बड होती है, जो लिवरवर्ट की एसेक्सुअल स्ट्रक्चर्स हैं। तो आप समझ कि asexual reproductive structure of liverwort यानी मार्केंसिया, बट यहां पर दिया asexual reproductive of club moss नहीं होगा, सेक्सुअल पॉसिबल ही नहीं है, सेक्सुअल पॉसिबल ही नहीं है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा 4। नेक्स्ट अपन देखते हैं question number 18, if Equisetum belong to Sphenopsida then Psilotum and Pteris belong to respectively. कि यदि इक्विसिटम सिनोप्सिडा से संबंधित है तो साइलोटम और टेरिस किस क्रम से किससे होंगे, तो आप समझ सकते हैं कि साइलोटम सिलोप्सिडा और टेरिस टेरोप्सिडा, फॉर्न जो फॉर्न होते हैं टेरोप्सिडा होते हैं, और साइलोटम सिलोप्सिडा होता है, लाइकोपोडियम लाइकोप्सिडा होता है, और जो इक्विसिटम होते हैं वो आपका है और स्पिनोप्सिडा होता है, जॉइंटेड स्टेम। क्लियर, तो आंसर आपका हो गया। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 19, guttation is the result of. भाई गटेशन कब होगा, जब ट्रांसपिरेशन नहीं हो, early in the morning, late night, active water absorption और ट्रांसपिरेशन नहीं हो, स्टॉप हो, तो एक positive pressure through root pressure, तो रूट प्रेशर होगा तो उससे एक ग्रासेज में हाइड्रोथोड से वाटर ड्रॉपलेट के फॉर्म में रिलीज होगा, that is guttation, और the result is the root pressure. Clear, मूल दाब है। तो ये देखिएगा कि भी अच्छा क्वेश्चन आपका है। नेक्स्ट आप देखिएगा क्वेश्चन नंबर 20। तो क्वेश्चन नंबर 20 की बात करेंगे बेटा कि natural classification system for a flowering plant was given by, first time natural classification suggested by Bentham और हुकर। नेचुरल क्लासिफिकेशन डिपेंड या बेस्ड ऑन नेचुरल एफिनिटीज ऑफ प्लांट, पादपों के प्राकृतिक अंतर संबंधों पर है। पहला वर्गीकरण जिसमें संपूर्ण आकार की ग्रोस मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर, एनाटॉमिकल, शारीरिक कैरेक्टर और बायोकेमिकल जेनेटिक्स को ध्यान में रखते हुए सबसे Best क्लासिफिकेशन नेचुरल है। उसमें फिर जब नेचुरल फाइलोजेनेटिक सबसे और Best है, रिसेंट है, क्लियर। तो natural classification firstly suggested by Bentham and Hooker. तो ये बहुत अच्छी लाइन है एनसीईआरटी की, क्वेश्चन है। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 21, at present classification system based on evolutionary relationship between the various organism are acceptable. भाई जब नेचुरल के बाद में जब उसमें इवोल्यूशन रिलेशनशिप को जो ओरिजिन की सीक्वेंस को ध्यान में रखा कि जैसे थैलोफाइटा, ब्रायो, टेरेडो, जिम्नो, एंजियो, बाद में डाइकोट, मोनोकोट, तो पूरा फाइलोजेनेटिक, तो वो सबसे Best है फाइलोजेनी, और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट आप देखिएगा question 22, match the column.
तो 22 क्वेश्चन की बात करेंगे बेटा, और यहाँ देखिएगा कि कॉलम मैचिंग का आपका क्वेश्चन है, क्लियर। और यहाँ देखिएगा एल्जीन, तो तुम्हें पता है कि ग्रीन एल्गी के अंदर जो सेलवाल सेलुलोज प्लस पेक्टोज का आउटर होता है, ब्राउन एल्गी में cellulose plus polynon sulphur ester alginate, तो एल्जिनिक एसिड होता है, एल्जिनेट होता है। तो एल्जीन प्रोड्यूस हाइड्रोकोलाइड, तो ब्राउन में और रेड एल्गी में एगार एगार कैरागिन होता है, जो अभी 2021 का क्वेश्चन है एनसीईआरटी का। फिर देखिए जिलेडियम, जिलेडियम से एगार ऑब्टेंड होता है, और chlorella used by food supplement even by space travellers, तो आप जानते हो क्लोरेला अंतरिक्ष यात्री भोजन के रूप में ही हो ही गया, बट एल्जीन, एल्जीन हाइड्रोकोलाइड हो जाएगा और जिलेडियम से एगार की प्राप्ति हो जाएगी रेड एल्गी से, पहले अपन बता चुके हैं। तो यहाँ बीएसी हो जाएगा। ए, भाई आप जानते हैं कि ए, जो भी आपका ये first B, second A, third C, clear. Next आप देखिएगा question number 23, given below are the certain statement related to pyrenoid. नीचे कुछ कथन सवाल के पायरेनोइड से रिलेटेड है। देखो पायरेनोइड ग्रीन एल्गी से रिलेटेड होता है, पायरेनोइड स्टोर फूड के लिए, यानी यहाँ पायरेनोइड पे सेंटर पे एक प्रोटीनियस पार्टिकल होता है, और सेंटर पे जो प्रोटीनियस पार्टिकल होता है तो सराउंडिंग आपका स्टार्च शीथ होती है, स्टार्च शीथ होती है, और आप जानते हो कि सेंट्रल पे, सेंटर पे एक प्रोटीन, सेंटर पे, अ, प्रोटीन पार्टिकल यहाँ पर होता है, क्लियर, और यहाँ स्टार्च शीथ होती है। और जनरली जो ग्रीन एल्गी यूनिसेलुलर, और ये आपका है क्लेमाइडोमोनास, यहाँ कप शेप क्लोरोप्लास्ट है और ये टू फ्लैजिला है, और यहाँ पायरेनोइड आपका पार्टिकल है, पायरेनोइड, क्लियर। तो पायरेनोइड सिंगल होता है क्लेमाइडोमोनास में, लेकिन यूलोथ्रिक्स में एक से ज्यादा हो सकता है, मोर देन वन हो सकता है। तो प्रेजेंट इन क्लोरोप्लास्ट ये करेक्ट है। Always one in algae, always wrong हो गया। क्लेमाइडोमोनास में वन है बट सब में वन नहीं है। स्टोर स्टार्च एंड प्रोटीन ये करेक्ट है। तो सेलेक्ट द ट्रू वंस, तो फर्स्ट एंड थर्ड आप समझ सकते हैं कि सेकंड ऑप्शन आपका हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर 23 और क्वेश्चन नंबर 23 का आंसर आपका होगा सेकंड। नेक्स्ट अपन देखते हैं क्वेश्चन नंबर 24। तो क्वेश्चन नंबर जो, अ, 24 है मैं आपको बताता हूं, क्लियर। वो देखो cell wall of green algae, तीनों की मैंने बता दी। ग्रीन एल्गी में हायर प्लांट की तरह सेलुलोज पेक्टोज का आउटर लेयर होता है। ब्राउन एल्गी में सेलुलोज और पॉलीनोन सल्फर एस्टर एल्जिनेट होता है। रेड एल्गी में सेलुलोज और polysulphur ester sulphonic carrageen agar agar आपका होता है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा कि आपको यहाँ आई इनर दिया है तो इनर लेयर आपका सेलुलोज का होगा और आउटर आपका पेक्टोज का, क्लियर। तो जो 24 क्वेश्चन अपना उसका आंसर फर्स्ट हो जाएगा। नेक्स्ट अपन आपको देखते हैं क्वेश्चन नंबर 25 और क्वेश्चन नंबर 25 जो है जूस्पोर ऑफ फियोफाइसीज। फियोफाइसी के जूस्पोर होते हैं, जूस्पोर मीन मोटाइल स्पोर, चल बीजाणु। तो फियोफाइसी के मैं आपको बता दूं कि फियोफाइसी में गैमेट भी और जो जूस्पोर है तो बाइफ्लेजिलेटेड है और बाई पियर शेप्ड है, बाइफ्लेजिलेटेड है और लेटरली अटैच्ड है, और one is smooth and other is tinsel. तो ये आपका biflagellated pear shape laterally attached, पार्श्व रूप से जुड़े हुए टू फ्लैजिला ये आपके होते हैं। Pear shape have two flagella. अच्छा क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 26, the predominant stage of the life cycle of a moss is the gametophyte which consist of two stage. Moss के जीवन चक्र की तो पूर्व प्रभावी अवस्था युग्मोद्भिद है जो दो अवस्थाओं से बनी होती है। बाय जनरली ब्रायोफाइटा का main dominant plant body free living gametophyte होता है, युग्मोद्भिद गैमेटोफाइट। अब आप जानते हैं कि एन है गैमेटोफाइट, जो एन प्लांट बॉडी होती है और माइटोसिस से गैमेट प्रोड्यूस करती है, समसूत्री विभाजन से युग्मक उत्पन्न करती है। अब लीवरवर्ट का पादप शरीर, तो लीवरवर्ट का बॉडी तो जो है thallus plus rhizoids, plant body of liverwort, ठीक है, राइजोइड्स हो गया। प्लस मोसेज का stem like leaf like leafy gametophyte जो होता है, स्टेम लाइक लीफ लाइक और राइजोइड्स, क्लियर। तो उस मोसेज में स्पोर का जर्मिनेशन डायरेक्ट थैलस फॉर्म नहीं होगा, इस वो लीवरवर्ट में होता है। मोसेज में स्पोर से पहले प्रोटोनिमा फॉर्म होता है, फिर आप जानते हो कि सेकेंडरी प्रोटोनिमा बड और फिर लीफी गैमेटोफाइट। तो लीफी गैमेटोफाइट मीन आप जानते हो कि स्टेम लाइक और इस स्टेम पे ही लीफ लाइक स्ट्रक्चर और ये आपका राइजोइड्स मल्टीसेलर जो आपके होते थे, ये आपका मोसेज की बात हो गई, क्लियर। तो यहाँ देखिएगा कि फर्स्ट स्टेज क्या है, प्रोटोनिमा, और सेकंड आपका लीफी स्टेज होता है, एनसीईआरटी की लाइन है, क्लियर। बेटा यहाँ देखिएगा थोड़ा सा मैंने इंग्लिश के अंदर जो ऑप्शंस थे वो हिंदी में पूरी तरह चेंज नहीं, इसका आपको हिंदी भी यही करना है। कैप्सूल का होता है, संपुट होता है, और आप समझ सकते हैं कि पर्णिल अवस्था जो लीफी स्टेज होती है, क्लियर। और मैं आपसे कहता हूं कि भाई ये यहाँ पर स्पोरोफाइट, तो यहाँ पर आपका क्या होता है, बीजाणुद्भिद होता है, DCM जो आपका ये टेस्ट है, क्लियर। तो यहाँ देखिएगा कि बिल्कुल करेक्ट है आपका, है कि नहीं है। तो ये आपका क्वेश्चन का क्या है, 26 है, क्लियर। तो देखिएगा, आप देखिए question number 27, why pteridophytes are limited to small geographical area. Pteridophyte बेहद कम भौगोलिक क्षेत्रों तक ही सीमित क्यों है? भाई टेरिडोफाइट का भी जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो लार्ज नहीं है, तो ध्यान दीजिएगा। Because spread of living pteridophyte is wide, क्योंकि जीवित टेरिडोफाइट का फैलाव बेहद वरत है, नहीं हो सकता, वाइड तो है ही नहीं ना। फिर because pteridophyte can not disperse by wind, क्योंकि इसका प्रकरण वायु से संभव नहीं है। Because pteridophytes require water for fertilization, तो यहाँ पर आपका थर्ड आंसर आपका होगा कि इनको भी रिक्वायरमेंट है फर्टिलाइजेशन के लिए, किसकी, वाटर की रिक्वायरमेंट है, क्लियर, इसलिए ये आपका आंसर होगा, क्लियर। नेक्स्ट आप देखिएगा Question number 28, select the gymnosperm in which root have fungal association in the form of mycorrhiza. Gymnosperm का चयन करें जिनमें मूल कवक से सहयोग कर लेती है। तो आप अच्छे से जानते हैं कि जो जीनस पाइनस होता है, पाइनस हायर प्लांट रूट और एसोसिएशन फंगल हाइपी एसोसिएशन, तो association of fungal hyphae and higher plant root Pinus form mycorrhiza, और वो पेनेट्रेट कर देती है, फिर माइकोराइजा सरफेस एरिया को इंक्रीज कर देता है, वाटर मिनरल के लिए फॉस्फोरस एब्जॉर्प्शन में हेल्प करता है। तो आप समझ सकते हैं कि पाइनस, तो जो 28 क्वेश्चन है उसका आंसर आपका क्या होगा, फर्स्ट होगा। नेक्स्ट आप देखिएगा 29 क्वेश्चन, तो 29 क्वेश्चन है, in which of the following gymnosperm root are associated with N two fixing cyanobacteria. तो ये रूट के मॉडिफिकेशन है, स्पेशलाइजेशन है कि हायर प्लांट रूट और फंगल हाइपी का एसोसिएशन माइकोराइजा पाइनस में। और आप समझ सकते हैं कि भाई जो कोरेलर रूट होती है, जैसे कि साइकस में, अ, जो रूट है अबव the ground आकर स्पेशलाइज होती है साइनोबैक्टीरिया से एसोसिएशन शो करती है, अ, एनाबिना साइकेडी। तो साइकस में होती है कोरेलर रूट जो एन टू फिक्सेशन परफॉर्म करती है, एन टू फिक्सेशन के लिए मॉडिफाई है। तो ये साइकस में आंसर आपका सेकंड हो जाएगा। बहुत अच्छा क्वेश्चन है NEET एग्जाम का। नेक्स्ट आप देखिएगा, अ, क्वेश्चन जो आपके सामने एनसीईआरटी का डायग्राम है, ये फैन शेप्ड लीव है, फैन शेप्ड चपटी, फैन शेप्ड लीव्स हैं, ये ड्वार्फ सूट है, अ, ड्वार्फ बोनी शाखाएं हैं, ठीक है ना, ब्रांच हैं। ये गिंगो बाइलोबा है, तो गिंगो बाइलोबा एक लिविंग फॉसिल है, उसका कुछ मेडिकल यूजेज होते ही होते हैं, क्लियर। तो औषधीय महत्व होता है, मेडिकल यूजेज होते हैं। टैप रूट, कंप्लीट जिम्नोस्पर्म में टैप रूट होती है, डिस्ट्रीब्यूशन थ्रू आउट द वर्ल्ड, ये गलत है, पूरे वर्ल्ड में उसका डिस्ट्रीब्यूशन नहीं है, लिविंग फॉसिल है, रेस्ट्रिक्टेड एरिया में है, yes it is called living fossil, ये करेक्ट है। तो आप समझ सकते हैं कि भी फर्स्ट करेक्ट है, सेकंड करेक्ट है, फोर करेक्ट है, पर थर्ड नहीं है। तो recognise the given figure and select false one, कि इसमें गलत कौन सा है। तो यहाँ पर आपका थर्ड गलत है, तो आंसर will be third. तो थर्टी क्वेश्चन का अपना आंसर थर्ड हो जाएगा। नेक्स्ट अपन देखेंगे, अ, 31, क्लियर। तो ध्यान दीजिएगा बेटा, क्वेश्चन जो 31 है, uh, in which category of the gymnosperm male and female cone may be born on the same tree. Gymnosperm जिसमें दो प्रकार के नर तथा मादा शंकु एक ही वृक्ष पे होते हैं, तो if male and female cone on same plant then आप समझ सकते हैं कि मोनोसियस पाइनस, और डिफरेंट प्लांट then dioecious जो साइकस में होता है। तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा सेकंड, कि सेम प्लांट पर आपको दिया है, तो 31 जो क्वेश्चन है उसका आंसर आपका हो जाएगा सेकंड, क्लियर। बट बोथ नहीं हो सकता है क्योंकि यहाँ पर सेम ट्री मतलब पाइनस और डिफरेंट मतलब साइकस।
नेक्स्ट आप देखिएगा question number 32, in gymnosperm megaspore mother cell divide to form megaspore. तो megaspore mother cell last cell of sporophytic generation, spore mother cell है, स्पोरिक मियोसिस में जाएगी और मियोटिकली डिवीजन के through form 4 haploid megaspore. Clear? तो यहाँ ए मियोटिकली, बी आपका 4। क्लियर? बाकी आपका ये नहीं है, पॉसिबल ही नहीं है, ये भी पॉसिबल नहीं है, 2 सेल बनती है, ये पॉसिबल नहीं है। क्लियर? नेक्स्ट आप देखिएगा question number 33, which plant body represent a gametophyte. कौन सा पादप का युग्मोद्भिद होता है कि जो प्लांट बॉडी हैप्लोइड हो, एन हो और माइटोसिस के थ्रू गैमेट प्रोड्यूस करे, that is gametophyte, कि production of gamete through mitosis. तो haploid plant body produce gamete by mitosis. Clear? Diploid नहीं होगा, diploid plant body produce gamete by meiosis नहीं, वो स्पोरोफिटिक होता है। डिप्लॉइड प्लांट बॉडी तो हैप्लोइड, ये पॉसिबल नहीं था। आपका आंसर क्या हो गया? फर्स्ट आंसर हो गया। तो देखिएगा क्वेश्चन नंबर जो आपका 33 है उसमें आंसर फर्स्ट हो गया। नेक्स्ट आप देखिएगा क्वेश्चन नंबर 34, और 34 आपका क्वेश्चन है गिवन बिलो सर्टेन स्टेटमेंट, नीचे कुछ कथन दिए गए हैं। Plant have many mean of transport, ये करेक्ट है। मीन ऑफ ट्रांसपोर्ट आप जानते हो पैसिव है, एक्टिव है। पैसिव में सिंपल डिफ्यूजन, फैसिलिटेड डिफ्यूजन, और आप जानते हो तो शॉर्ट डिस्टेंस की बात है, long distance transport, xylem translocation, phloem translocation, तो ये करेक्ट है। Plant need to move molecule और very long distance than animal, पेड़ पौधों को जंतुओं की अपेक्षा कहीं अधिक दूरी तक अणुओं को ले जाने की आवश्यकता होती है, करेक्ट है। आप समझ सकते हो कि अगर 100 मीटर का भी प्लांट है तो रूट के जाइलम से लीफ के जाइलम तक जो जाइलम ट्रांसलोकेशन होता है अप टू 100 मीटर, तो इतना एनिमल में नहीं होता है। Clear? Hormone in plant are transport in very large, ये गलत हो गया, वेरी स्मॉल अमाउंट होता है, छोटी मात्रा में ही हार्मोन है या मिनरल्स का ये करते हैं, स्पेशली स्मॉल क्वांटिटी आपका आएगा। तो यहाँ पर आपसे पूछा सेलेक्ट फॉल्स वन, तो दो करेक्ट हैं, सी स्टेटमेंट आपका रॉन्ग है, तो आप जानते हो 34 का आंसर 4 हो गया। क्लियर? नेक्स्ट अपन देखते हैं जो 35 है, question number 35, 35 question, smaller substance diffuse faster, ये एनसीईआरटी स्टेटमेंट है कि स्मॉलर फास्ट होते हैं। देखिएगा या तो हाइड्रोफोबिक हो, लिपिड सोल्यूबल हो, या फिर वेरी स्मॉल जैसे वाटर है या इनऑर्गेनिक गैसेज है, O2, इनका सिंपल डिफ्यूजन हो जाता है। फिर थोड़े से लार्ज साइज है कंपेरेटिवली और ऑर्गेनिक है तो, और पोलर सोल्यूट है तो फिर मेम्ब्रेन अलाउ नहीं करेंगे तो फैसिलिटेड डिफ्यूजन होता है। ठीक है, और ये देखिएगा कि ये भी lipid soluble substance diffuse through the membrane faster, जो लिपिड सोल्यूबल है हाइड्रोफोबिक है वो फास्टर, और हाइड्रोफिलिक को तो अलाउ ही नहीं करेगी। क्लियर? तो ये स्टेटमेंट भी एनसीईआरटी का है, ये भी एनसीईआरटी का है, जहां सिंपल डिफ्यूजन लिख रखा है। और diffusion is possible only in water, ये गलत है। Diffusion generally gas to gas सबसे फास्ट होता है, तो ये ओनली वर्ड आती है, गलत हो गया। तो यहाँ दिया है कि भाई देखो ए एंड बी ट्रू है और सी आपका क्या है, फॉल्स है। तो जो क्वेश्चन आपका, अ, 32 है, मैं सॉरी 35 है, तो 35 क्वेश्चन का जो आपका बेटा आंसर है वो फर्स्ट है। क्लियर। नेक्स्ट आप देखिएगा 36 क्वेश्चन, तो 36 क्वेश्चन की बात करेंगे। In facilitated diffusion transport reaches a maximum, सुसाध्य विसरण में परिवहन की गति कब अधिकतम होगी? आप अच्छे से जानते हैं कि, अ, फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन के अंदर पोलर सोल्यूट को हाइड्रोफिलिक को जो मेम्ब्रेन अलाउ नहीं करती है तो मेम्ब्रेन मेम्ब्रेन प्रोटीन फैसिलिटी देता है। तो अगर ट्रांसपोर्ट सैचुरेटेड, ट्रांसपोर्ट सैचुरेटेड आप जानते हो रेट मैक्सिमम होगी when all of protein transport are being used, तो ये ट्रांसपोर्ट सैचुरेटेड हो गया जब प्रोटीन के सभी समूहों का प्रयोग पूर्ण रूप से हो। Clear. When molecules from both side get exhausted, ये गलत बात हो गई। When concentration on both side become equal, अगर इक्वल होगी तो फिर पॉसिबल नहीं, कंसंट्रेशन ग्रेडियंट तो होना ही चाहिए ना, अकॉर्डिंग कंसंट्रेशन ग्रेडियंट तो होगा, पैसिव ट्रांसपोर्ट है, निष्क्रिय परिवहन है, तो सांद्रता प्रवणता के अनुदिशी होता है बेटा। क्लियर। तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर आपका क्वेश्चन का आंसर फर्स्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिएगा 37, इन ए सिम्पोर्ट, देखो आप जानते हैं कुछ को ट्रांसपोर्ट होते हैं, तो जो फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन होता है ये मेम्ब्रेन है, अगर अक्रॉस मेम्ब्रेन एक सिंगल मॉलिक्यूल और एक ही डायरेक्शन तो uniport, if two molecule same time same direction, same time same direction तो symport, two molecule same time but opposite direction, एक आउटर टू इनर एक इनर टू आउटर, ये एंटीपोर्ट होता है। तो यहाँ सिम्पोर्ट क्या है कि both molecule cross the membrane in the same direction, ये हो गया। बाकी आपको दे दिया अपोजिट डायरेक्शन, नहीं, one molecule cross the membrane, one molecule ये पॉसिबल ही नहीं है। क्लियर। तो आप समझ सकते हैं कि जो 37 क्वेश्चन आपका है उसमें आंसर फर्स्ट हो गया। नेक्स्ट आप देखिएगा 38, और 38 जो आपका क्वेश्चन है बेटा, यहां देखिएगा if a pressure greater than atmospheric pressure applied to pure water, भाई देखो प्योर वाटर का मैक्सिमम है वाटर पोटेंशियल और प्योर वाटर की काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम है, तो वाटर पोटेंशियल मैक्सिमम, और मैक्सिमम को आप साई डब्ल्यू, क्लियर, तो साई डब्ल्यू इक्वल्स टू जीरो। अब अगर आप नॉर्मल टेम्परेचर प्रेशर या एटमॉस्फेरिक प्रेशर आप एक्स्ट्रा प्रेशर अप्लाई करते हैं तो फिर आपका वाटर पोटेंशियल क्या होगा, इंक्रीज होगा। क्लियर। तो 38 का आपका आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट हो जाएगा। 39, नेक्स्ट अपन देखते हैं 39, और 39 आपका है what is osmosis. Osmosis एक स्पेशल डिफ्यूजन ही तो है, बट ऑस्मोसिस होता है किसका, वाटर का डिफ्यूजन होता है, वाटर मॉलिक्यूल हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन, तो वहां अपन सेमी परमेबल को उसको कैरेक्टरिस्टिक कैरेक्टर बताते हैं, बट जो प्लांट सेल है या सेल में जो मेम्ब्रेन है selectively permeable, also semi permeable character तो उसमें है ही है। क्लियर। और ऑस्मोसिस होता है एक प्लांट सेल को अपन जो रेजिन होता है किशमिश को अपन पानी में डाल दें तो फूल जाता है। क्लियर। तो एंडोस्मोसिस के थ्रू तो हुआ। क्लियर। तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर diffusion of water across completely नहीं, एक्टिव ट्रांसपोर्ट पॉसिबल ही नहीं है क्योंकि वो पैसिव है, डिफ्यूजन है। Diffusion of water across selectively permeable या सेमी परमेबल, ये करेक्ट है। तो फिर Diffusion of gases across selectively permeable, but आप जानते हो डिफ्यूजन ऑफ वाटर को अपन ऑस्मोसिस कहते हैं, क्लियर। तो वहां सोलवेंट वाटर मॉलिक्यूल की मूवमेंट को पढ़ा जाता है, clear. Water molecule solvent high concentration low की ओर जाता है। अगर लो कंसंट्रेशन सॉल्यूशन है, low concentration solution to high concentration solution, कम सांद्र विलयन से अधिक सांद्र विलयन, तो कम सांद्र विलयन में सोलवेंट रिच है, सोल, सोलवेंट की कंसंट्रेशन ज्यादा ही है ना, तो सोलवेंट तो हाई टू लो ही जा रहा है ना, क्लियर। तो ये आपकी बात है। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 40, what is turgor pressure, स्फीति दाब क्या है? Pressure exerted by ECF on wall, भाई एक्स्ट्रा सब बाहर थोड़ी लगेगा। Pressure excreted by cytoplasm after diffusion of water in cell on the wall, ये करेक्ट है। Pressure of excreted by the cytoplasm on vacuole, ये नहीं है। तो आप समझ सकते हैं कि भाई जो क्वेश्चन आपका, आ, 40 है, तो 40 क्वेश्चन का आंसर सेकंड बेटा, क्लियर, कि pressure excreted by cytoplasm after diffusion of water in cell, कोशिका में सेल में वाटर जैसे अंदर जाएगा तो वो सेल वॉल पे प्रेशर एक्सक्रीटेड करेगा, क्लियर, ये बात आपकी होगी। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 41, why seed absorb water easily. तो बेटा देखो ये आपको वुड के लिए, सीड के लिए एनसीईआरटी ने इम्बाइबिशन टॉपिक में क्लियर कट लाइन लिख रखी है कि सीड ड्राई सीड होते हैं, एकदम जो मेच्योर सीड होता है, डोरमेंट होता है, उसके अंदर 10% ओनली वाटर होता है, एकदम ड्राई होता है, तो उसकी सरफेस पे जो हाइड्रोकोलाइड सब्सटेंस है वाटर को पहले एब्जॉर्ब करते हैं, अधिशोषण करते हैं, फिर एब्जॉर्प्शन होता है, एक डिफ्यूजन होता है, तो होता आप जानते हैं कि because seed have almost no water, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, तो वहां ग्रेडियंट हाई होती है। तो सबसे इंपॉर्टेंट इसका आंसर फर्स्ट ही हो गया, because seed have abundant water, ये तो पॉसिबल ही नहीं, फिर तो कैसे हो पाएगा। सीड है माइक्रोपाइल, हाँ वहां माइक्रोपाइल या सीड कोट कहीं से भी एंटर हो सकता है, बट फर्स्ट ऑफ ऑल वो ड्राई बहुत ज्यादा है, तो डिफ्यूजन में कंसंट्रेशन ग्रेडियंट का डिफरेंस अच्छा होना चाहिए, क्लियर है ना। तो ये आपका आंसर हो गया। नेक्स्ट आप देखिएगा क्वेश्चन नंबर जो आपका 42 है, how mycorrhiza useful for a plant and exhibit symbiosis, कि माइकोराइजा उस पादप के लिए कैसे उपयोगी है जो उनके साथ सहजीवी संबंध दर्शाते हैं। कि जो भी आप जानते हो माइकोराइजा जो टॉपिक दे रखा है कि एक एक्स्ट्रा वाटर एब्जॉर्प्शन की डिवाइस है, जल अवशोषण की एक अतिरिक्त युक्ति है। माइकोराइजा सरफेस एरिया वाटर के लिए, मिनरल दोनों के लिए सरफेस एरिया बढ़ा देता है, पेनेट्रेट अंदर वो कर ही जाते हैं फंगल हाइपी, और फास्फोरस एब्जॉर्प्शन में भी हेल्प करता है। तो यहाँ देखिएगा the fungal filament form a network around the young root और they penetrate the root cell. कवक तंतु नई जड़ों के आसपास नेटवर्क बनाते हैं और अंदर उसको प्रवेश कर जाते हैं, पेनेट्रेट कर जाते हैं, भेद जाते हैं। ये आपकी एनसीईआरटी की लाइन है, करेक्ट, सीधा एनसीईआरटी का लाइन है ये, जहां पर आपको माइकोराइजा दे रखा है। Hyphae of mycorrhiza have a very large surface area that absorb mineral ion. कवक तंतु के एक बड़ा व्यापक तल क्षेत्र, सरफेस एरिया इंक्रीज हो गया आयन अवशोषित के लिए और जल के लिए भी, वाटर के लिए भी, और फॉस्फोरस एब्जॉर्प्शन। और आप जानते हो कि इसको जो शुष्कता होती है, ड्राइनेस होती है, फिर लवणता सैलिनिटी के प्रति जो टॉलरेंस रेंज को भी इंक्रीज करता है, सहिष्णुता बढ़ाता है, ऑल ऑफ द अबव हो जाएगा इसका आंसर क्या हो जाएगा फोर। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, एनसीईआरटी बेस्ड है हंड्रेड परसेंट। नेक्स्ट आप देखिएगा forty three, given below are the certain statement related root pressure. नीचे कुछ कथन मूल दाब से संबंधित दिए गए। आप जानते हो रूट प्रेशर एक पॉजिटिव प्रेशर है, एक एवरेज पुश फोर्स है, और ये जनरली नॉन यूनिवर्सल है, इसेंशियल नहीं, क्योंकि when transpiration stop, जब वाष्पोत्सर्जन रुक जाता है और एक्टिव वाटर एब्जॉर्प्शन की कंडीशन के अंदर ये जनरेट होता है रूट प्रेशर, और एक औसत धक्का है एक प्रकार से, तो ये पॉजिटिव है। आप समझ सकते हैं responsible for pushing up water to small height, correct है। It is negative, possible नहीं, नेगेटिव नहीं, पॉजिटिव प्रेशर है, धनात्मक दाब है ये, तो आप समझ सकते हैं। फिर account for the majority of water transport, भाई अधिकांश जल परिवहन के लिए नहीं, नहीं अधिकांश के लिए पॉसिबल ही नहीं, क्लियर। तो आप कहते हैं कि भाई रॉन्ग स्टेटमेंट को आपको चयन करना है। क्वेश्चन नंबर जो आपका 43 है, तो यहाँ पर आपका आंसर क्या हो जाएगा थर्ड, यानी जो बी और सी स्टेटमेंट है वो इनकरेक्ट है, ए स्टेटमेंट आपका करेक्ट है। यहाँ पॉजिटिव प्रेशर आता और ये एक लेस अमाउंट के अंदर, यानी जब ट्रांसपिरेशन नहीं हो तब आप जानते हो कि स्मॉल हाइट तक पुश कर सकता है, या फिर टेंशन, जब ट्रांसपिरेशन पुल होता है, वाष्पोत्सर्जन खिंचाव होता है, लॉन्ग डिस्टेंस चलता है, तो उस समय वाटर कॉलम कभी कभी ब्रेक हो जाए तो उसको वापस कंटिन्यू करने के काम में आता है। बाकी आप जानते हैं एसेंट ऑफ सेप में बड़ा इंपॉर्टेंस का नहीं है। गटेशन ये तो तब है कि गटेशन तब होता है जब मॉर्निंग टाइम हो और ट्रांसपिरेशन नहीं हो, क्लियर। तो आप समझ सकते हैं कि आपका अच्छा क्वेश्चन है। नेक्स्ट आप देखिएगा क्वेश्चन 44, यहाँ देखिएगा कि स्टोमेटल एपरेचर है, स्टोमेटल एपरेटस, रंध्र उपकरण का डायग्राम है। ये आप जानते हैं गार्ड सेल होती है, थिक आउटर वाल होती है, थिन इनर वाल होती है, sorry thin outer wall thick inner wall होती है। ये किडनी शेप गार्ड सेल आपकी होती है और इनके अंदर रेडियल माइसोलेशन होता है, ये रेडियल माइसोलेशन सेलुलोजिक माइक्रोफाइब्रिल का। तो जैसे टर्गर प्रेशर इंक्रीज होता है तो जब आउटर पुश होता है, यानी आउटर वाल को धकेला जाता है, है ना, और आप जानते हैं कि इनर को माइक्रोफाइब्रिल खींचते हैं, तो जब इनर खींचते हैं तो ये हाफ सरसनेट यानी अर्ध चंद्राकार आपका हो जाता है, स्टोमेटा क्या हो जाएगा, ओपन हो जाएगा। तो ये माइक्रोफाइब्रिल है और ये रंध्र के खुलने में यानी रेडियल माइसोलेशन, सेलुलोजिक माइक्रोफाइब्रिल और related to opening of stomata, stomata के ओपनिंग में फर्स्ट is turgor pressure जो बाहर की ओर धकेलता है और अंदर की ओर पुल करता है उसको, तो सेकंड नंबर पे आपके रेडियल माइसोलेशन हेल्प करता है। अच्छा क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बेटा, ध्यान से इसको, इस एनसीईआरटी इसको बहुत अच्छा क्लियर करना, कुछ अच्छे कंसेप्ट हैं, अच्छे क्वेश्चन आ सकते हैं। नेक्स्ट देखिएगा, given below are the certain external factor, नीचे कुछ बाह्य कारकों के नाम दिए गए हैं, ताप है, प्रकाश, आर्द्रता, वायु की गति, यानी टेम्परेचर है, लाइट है, ह्यूमिडिटी है, विंड स्पीड है। How many of the above factor affect the transpiration, यानी कितने एक्सटर्नल फैक्टर हैं जो ट्रांसपिरेशन को अफेक्ट करते हैं। तो देखिए सबसे पहले टेम्परेचर करेगा, temperature directly proportional transpiration, rate of transpiration. Temperature increase होगा, रेट ऑफ ट्रांसपिरेशन क्या होगी, इंक्रीज होगी, क्लियर। और आप अच्छे से जानते हैं कि Light also directly proportional rate of transpiration, light में अच्छे से होगा। ह्यूमिडिटी, हाँ ह्यूमिडिटी आप जानते हो कि रिलेटिव जो ह्यूमिडिटी है, तो humidity inversely proportional rate of transpiration, कि कभी कभी आप जानते हो आर्द्रता वाला दिन होगा, ह्यूमिडिटी वाला दिन है, रंध्र व्यापक रूप से अच्छे से खुल जाते हैं, ओपन हो जाते हैं, फिर भी ट्रांसपिरेशन नहीं होता, क्योंकि वीपीडी चाहिए ट्रांसपिरेशन, वे, वेपर प्रेशर डिफेक्ट, यानी जो कैविटी है, जाइलम कैविटी या कैविटी है अंदर इंटरसेलुलर स्पेस और आउटर एनवायरनमेंट में एक वेपर प्रेशर का डिफरेंस वीपीडी चाहिए होता है, क्लियर। और विंड स्पीड सारे ही करते हैं। How many of the above factor affect the transpiration, तो 4 के 4 हो जाएंगे। नेक्स्ट आप क्वेश्चन देखिएगा, question number 46, in life cycle of pteridophyte last cell of sporophytic generation. Pteridophyta के जीवन चक्र में बीजाणुद्युत पीढ़ी की अंतिम कोशिका। देखिएगा टेरिडोफाइटा ही नहीं, मैं कहता हूं कि चाहे ब्रायोफाइटा हो चाहे टेरिडोफाइटा हो, स्पेशली टेरिडोफाइटा जिम्नोस्पर्म एंजियोस्पर्म में डोमिनेंट, और आप समझ सकते हैं कि हाईली ऑर्गेनाइज्ड जो मेन प्लांट बॉडी स्पोरोफिटिक है। रूट स्टेम लीफ में प्लांट बॉडी डिफरेंशिएट है, वेजिटेटिव प्लांट बॉडी कायिक शरीर, तो कायिक शरीर उनका जड़ तना पत्ती। जब आप जानते हो कि मिनिमम रिक्वायर्ड वेजिटेटिव ग्रोथ, एक न्यूनतम कायिक वृद्धि हो जाती है प्लांट की उसके लाइफ स्पान के अकॉर्डिंग, तो रिप्रोडक्टिव ग्रोथ यानी रिप्रोडक्शन का टाइम आता है, तो आप जानते हैं स्पोरोफिल्स आती है, स्पोरेंजिया, लास्ट आपकी सेल होती है स्पोर मदर सेल। तो स्पोरो, स्पोरोफिटिक जनरेशन का लास्ट सेल है spore mother cell. After sporic meiosis haploid spore जो गैमेटोफिटिक की फर्स्ट सेल है, फिर स्पोर से गैमेटोफाइट डेवलप होता है, प्रोथैलस या जो भी गैमेटोफाइट है, गैमेटोफाइट में सेक्स ऑर्गन, फिर गैमेट लास्ट सेल आ गई, गैमेट का फ्यूजन होते ही टू एन जाइगोट, तो जाइगोट स्पोरोफिटिक जनरेशन की फर्स्ट सेल है, स्पोर मदर सेल लास्ट है। एंजियोस्पर्म में भी जाइगोट से एम्ब्रियो, ओव्यूल, सीड, कोटिलेडोन ऐसे आपके फॉर्म हो जाते हैं, फिर, अ, सीड को अपन जर्मिनेट कराते हैं तो रूट, स्टेम, ये वापस प्लांट डेवलप होता है। तो आप जानते हो zygote is the first cell और spore mother cell is the last cell of sporophytic generation. और आप जानते हैं कि spore is the first cell of gametophytic और गैमेट is last. और ध्यान देना प्लोइडी दो ही जगह चेंज करनी है, या तो कोई टू एन है मियोसिस हो रहा तो एन में बदलना है, या एन एन का फ्यूजन होकर वापस क्या टू एन। यस, तो यहां आप देखिएगा बहुत अच्छा क्वेश्चन है, spore mother cell, clear. Next अपन देखते हैं, अ, question 47, among the following which is not a character of bryophyte. निम्न में से कौन सा ब्रायोफाइटा का लक्षण नहीं है? भाई देखिएगा स्टूडेंट्स ध्यान दीजिएगा कि जो ब्रायोफाइट्स हैं, presence of multicellular jacketed sex organ. First time आप जानते हैं कि ब्रायोफाइट में मल्टीसेलुलर जैकेटेड सेक्स ऑर्गन आए, क्योंकि एल्गी में यूनिसेलुलर नॉन जैकेटेड, एक कोशिकीय जैकेटलेस जिन पे बंद आवरण नहीं होता है, स्टेराइल लेयर नहीं होती है। जबकि आप जानते हो अगर सेक्स ऑर्गन मल्टीसेलुलर आ जाए और जैसे कि आर्किगोनिया है या एंथ्रीडिया है, ये आर्किगोनिया है। और फिर जैकेट लेयर, यहाँ आप समझ सकते हैं कि जैकेट, स्टेराइल जैकेट ऐसे चारों तरफ कवरिंग हो, जैसे टेस्टिस में भी कवरिंग होती है, है ना, ऐसे आप एंथर में, तो एंथर में भी आप जानते हो बेटा कि वाल लेयर्स होती हैं, फिर आपका स्पोरोजेनस टिश्यू होता है, तो वो आप कहते हैं multicellular jacketed. First time in bryophyta, सही है। डोमिनेंट प्लांट बॉडी स्पोरोफिटिक, ये रॉन्ग है। ब्रायोफाइटा का जो डोमिनेंट प्लांट बॉडी है हैप्लोइड है, थ्रू माइटोसिस गैमेट प्रोड्यूस करता है, युग्मोद्भिद है, समसूत्री से युग्मक बनाता है, एन है, तो वो आपका है गैमेटोफिटिक प्लांट बॉडी है ब्रायोफाइटा का डोमिनेंट, तो ये रॉन्ग है। They are non vascular cryptogamous, ये करेक्ट है। फर्स्ट टाइम टिश्यू है ब्रायोफाइटा में, बट वैस्कुलर टिश्यू नहीं होते हैं, तो नॉन वैस्कुलर हो गए और इनके सेक्स ऑर्गन हिडन होते हैं, नेक्ड आई से नहीं दिखते हैं, तो क्रिप्टोगैमिया हो गए, तो ये नॉन वैस्कुलर क्रिप्टोगैमस है, करेक्ट है। प्रेजेंस ऑफ मोटाइल एंथ्रेजॉइड, बिल्कुल ब्रायोफाइटा का जो मेल गैमेट है वो मोटाइल है। बाइफ्लेजिलेटेड कोमासेप, कोमाकार का द्विकसाबिकीय एंथ्रेजॉइड पुमणु जो उसका नर युग्मक है, तो गतिशील पुमणु की उपस्थिति है। असवनी क्रिप्टोगैमस, नॉन वैस्कुलर क्रिप्टोगैमस है। प्रभावी पादप का बीजाणुद्भिद, ये नहीं है, उनका मेन प्लांट बॉडी गैमेटोफिटिक है। और इस अर्थ पर ब्रायोफाइटा एक ऐसे प्लांट है जहां डोमिनेंट गैमेटोफिटिक है, अल्टरनेट आपका स्पोरोफिटिक फुटसीटा कैप्सूल, और वो स्पोरोफिटिक डिपेंड ऑन गैमेटोफिटिक। ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन स्टूडेंट्स, ध्यान देना। और भवकोश की जैकेटिक लैंगिक उपस्थिति, ये करेक्ट है। तो यहां पर आपसे पूछा कि कौन सा करेक्टर नहीं है, नॉट, तो नॉट है तो आंसर सेकंड आपका हो गया। अच्छा क्वेश्चन है, लॉजिकल क्वेश्चन है। ऐसे क्वेश्चंस पे, लाइफ स्पान पे, लाइफ साइकिल पे आपको बहुत ध्यान देना है, एनसीईआरटी लाइंस पे ध्यान देना है, क्लियर करके आपको पढ़ना है। नेक्स्ट आप देखिएगा 48, heterosporous pteridophytes show certain characteristic which are precursor to the seed habit in gymnosperm. One such characteristic is कि टेरिडो विषम बीजाणु टेरिडोफाइट में कुछ ऐसी विशेषताएं होती है जो पूर्ववर्ती बीजी स्वभाव को प्रदर्शित करती हैं। ध्यान देना बेटा कि सबसे पहले सीड के ओरिजिन के लिए फर्स्ट रिक्वायरमेंट तो हेटेरोस्पोरी है। तो आप जानते हो कि ऑल ब्रायोफाइट्स आर होमोस्पोरस, सभी ब्रायोफाइटा समबीजाणुक होते हैं, होमोस्पोरस होते हैं, क्योंकि स्पोरेंजियर एक टाइप के स्पोर होते हैं। फिर टेरिडोफाइटा भी ऑलमोस्ट होमोस्पोरस होते हैं, लाइकोपोडियम है, इक्विसिटम है, ये सब होमोस्पोरस है, टेरिडियम, टेरिस, ड्राइप्टेरिस। बट आप जानते हो कि कुछ pteridophytes, some pteridophyte are heterosporous, but all gymnosperm और ऑल एंजियोस्पर्म आर हेटेरोस्पोरस, वहां कोई एक्सेप्शन नहीं, ऑल जिम्नो और ऑल एंजियो आर हेटेरोस्पोरस। अब जो आपके हेटेरोस्पोरस टेरिडोफाइट्स हैं वो उसकी ट्रिक मैं बताता हूं, M A double S I, मासी, मार्सिलिया, एजोला, साल्विनिया, सिलेजिनेला, आइसोइड्स, ये आपके हेटेरोस्पोरस टेरिडोफाइट्स हैं।
उसके बाद में जो फीमेल गैमेटोफाइट है, एंजियोस्पर्म में तुम देखते हो फ्लावर में कैलिक्स, कोरोला सब गिर जाते हैं, एंथर से पोलन रिलीज हो जाता है, बट स्टिग्मा स्टाइल ओवेरी यानी जो फीमेल सेक्स ऑर्गन होता है वो पेरेंट स्पोरोफाइट, पैतृक स्पोरोफाइट से जुड़ा होता है। फिर पोलिनेशन के बाद में फर्टिलाइजेशन भी वहीं होता है। बट आप जानते हो कि टेरिडोफाइटा के अंदर तो स्पोर रिलीज होकर प्लांट से सेपरेट हो जाते हैं, गैमेटोफाइट अपना फ्री लिविंग होता है। बट हेटेरोस्पोरस टेरिडोफाइटा में female gametophyte retain on parent sporophyte for variable period, तो कुछ वेरिएबल पीरियड के लिए डिपेंड होता था। उसके अलावा जाइगोट से young embryo inside the female gametophyte, zygote से यंग एम्ब्रियो जो बनता है, जैसे वहां पर भी आप जानते हो कि स्टिग्मा स्टाइल ओवेरी होती है और ओवेरी में ओव्यूल, ओव्यूल में एम्ब्रियो सैक बनता है फीमेल गैमेटोफाइट, वहां जब फ्यूजन होता है pollen tube male gamete release करती है तो फीमेल एग से फ्यूज होती है, जाइगोट से यंग एम्ब्रियो इनसाइड बनता है। वैसे ही टेरिडोफाइटा से हेटेरोस्पोर से जाइगोट से young embryo develop into inside the female gametophyte. तो ये आपका सीड की प्रिकर्सर को रिप्रेजेंट करता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है, क्लियर। और आप जानते हैं external water required for fertilization, ऐसा नहीं है, वो तो ये तो फालतू करेक्टर है। तो आपका आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, थर्ड हो जाएगा। जो तीन रिक्वायरमेंट होती है हेटेरोस्पोरी, फिर female gametophyte retain on parent sporophyte, but यहाँ तो वेरिएबल पीरियड है। जिम्नो और एनजीओ में फीमेल गैमेटोफाइट पेरेंट स्पोरोफाइट पर हंड्रेड परसेंट है, यस। और आप जानते हैं कि जाइगोट से यंग एम्ब्रियो इनसाइड बने, क्लियर। नेक्स्ट आप देखिएगा क्वेश्चन नंबर जो आपका 49 है, which of the following is a set of microphyllous. ये वेजिटेटिव जो ऑर्गन होते हैं ना, कायिक शरीर, रूट स्टेम लीफ, जड़ तना पत्ती, तो टेरिडोफाइटा के अंदर एडवेंटिस रूट होती है, फिर स्टेम होता है सॉफ्ट, फिर स्टेम के कंपैरिजन में अगर स्मॉलर लीव्स हो, बहुत छोटी छोटी पत्तियां हो, तो वो आपके होते हैं माइक्रोफिलस। तो माइक्रोफिलस होते हैं लघु पर्णी, कि तने के अपेक्षा छोटी पर्णे, ये एक एक सिरी यूनिविन, ठीक है, माइक्रोफिलस। माइक्रोफिलस जैसे लाइकोपोडियम है, लाइकोप्सिडा, सिलोप्सिडा, लाइकोप्सिडा, लाइकोपोडियम, सिलेजिनेला भी माइक्रोफिलस ही है, और इक्विसिटम भी। बस एक टेरोप्सिडा फर्न, तो फर्न में comparison to stem large leaves होती हैं। जैसे एजोला सबसे स्मॉलेस्ट फर्न है, but comparison to stem, stem से उसमें लार्ज फ्रॉन्ड होती है, लीव्स फ्रॉन्ड और मल्टीवीन होती है, मल्टीवीन फर्स्ट टाइम फर्न में आई, तो वो आपके होते हैं मैक्रोफिलस, गुरुपर्णी। तो यहां पर आपका हो जाएगा कि भाई इक्विसिटम, सिलोटम, टेरेडियम, नहीं टेरेडियम आ गया यहां पर, तो सिलेजिनेला, लाइकोपोडियम, इक्विसिटम, ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। जो टेरिडोफाइटा की चार डिवीजन ना, सिलोप्सिडा, लाइकोप्सिडा, स्पिनोप्सिडा, ये तीन डिवीजन आपके माइक्रोफिलस है। एक टेरोप्सिडा जो फर्न, फर्न आपका क्या है, जहां फ्रॉन्ड है वो मेगाफिलस है, क्लियर। और बाद में जब वो रिप्रोडक्टिव लीव्स आ जाती है और वहाँ होमोस्पोरस हेटेरोस्पोरस अलग चीज है, वो रिप्रोडक्शन से रिलेटेड है। यस, नेक्स्ट आप देखिएगा question number 50, protonema is the stage of the life cycle. Protonema किसके जीवन चक्र की अवस्था बताइएगा कि ब्रायोफाइटा में मोसेज में प्रोटोनिमा आता है, है ना, जो उनका गैमेटोफाइट की दो स्टेज होती है, फर्स्ट इज प्रोटोनिमा, तो सिलेजिनेला नहीं होगा, टेरिडोफाइटा, पोलिसाइफोनिया रेड एल्गी है, मार्केंसिया फ्यूनेरिया, तो मार्केंसिया आंसर हो गया ना, मार्केंसिया और रिक्सिया का थैलस जो होता है। तो यहाँ आप देखिएगा कि जो क्वेश्चन 50 है उसमें आंसर आपका क्या हो गया, आ, आ, मतलब यहाँ मार्केंसिया में तो ये तो लीवर बट है ना, यहाँ पर आपका आंसर हो गया फ्यूनेरिया, आंसर 4 हो गया फ्यूनेरिया, सॉरी मॉस, मॉस में होगा ना, मॉस मॉस में बोल रहा था, 4 आपका आंसर होगा। क्लियर। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 51, which of the following is correct, निम्न में से कौन सा करेक्ट है, कौन सा सत्य है। Bryophytes are first embryophytic vascular wrong हो गया, नॉन वेस्कुलर आता है यहाँ पे भाई, ब्रायोफाइट प्रथम भ्रूणीय है बट आप जानते हो समन ही नहीं है, नॉन वेस्कुलर है, ठीक है। Companion cell present in xylem of gymnosperm गलत, companion cell only and all angiosperm और यूनिवर्सल कैरेक्टर या essential character of angiosperm phloem. Companion cell सभी एंजियो में होती है बट एंजियो के अलावा कहीं नहीं होती है। फिर आप देखिएगा Marchantia is a monoecious liverwort, वो डायोसियस है मार्केंसिया, मेल और फीमेल थैलस सेपरेट होते हैं। पाइनस इज मोनोसियस प्लांट, ये करेक्ट है कि पाइनस में मेल कौन और फीमेल कौन सेम प्लांट पे, जिम्नोस्पर्म में वो पाइनस होता है, तो पाइनस मोनोसियस होता है, साइकस डायोसियस होता है। क्वेश्चन अच्छे से रिपीट हो रहा है। फिफ्टी वन में आपका क्या हो गया, 4 हो गया, क्लियर। और अपन अब नेक्स्ट देखते हैं बेटा question number 52, select mismatch pair, असुमेलित युग्म का चयन कीजिए। तो साइकस अनब्रांच स्टेम है, ये करेक्ट है, साइकस में अनब्रांच स्टेम होता है, स्यूडोपाम की तरह होते हैं, ऐसा कितना होता है, सीधा बेलनाकार उर्दू होता ना, इरेक्ट होता है, सिलेंड्रिकल अनब्रांच होता है। फिर पाइनस में कोरोलर रूट, ये गलत हो गया, पाइनस में माइकोराइजा, कोलेरोइड रूट जो होती है, कोरेलॉइड रूट जो होती है वो साइकस में होती है। साइकस में specialised root, symbiotic association with BGA और परफॉर्म एंटो फिक्सेशन, यस बेटू। फिर लाइकोपोडियम माइक्रोफिलस अभी बताया था आपको, लाइकोपोडियम सिलेजिना माइक्रोफिलस है, लघुपर्णी है। मार्केंसिया गेमा कप, ये भी करेक्ट है, ये भी करेक्ट है, ये भी करेक्ट है, बट पाइनस वाला रॉन्ग है। तो 52 के अंदर आपका कौन सा हो गया अभी, सेकंड आंसर आपका हो गया, क्योंकि आपसे मिसमैच पेयर पूछा है। यस, नेक्स्ट आप देखिएगा question number 53, find out odd one, विषम को चयन करना है। पॉलीट्राइकम मोस है, पॉलीट्राइकम मोस है, फ्यूनेरिया भी मोस है, ठीक है ना, स्पेगनम भी क्या है, मोस है, बट डिक्टियोटा आप समझ सकते हैं कि एक हाईली ब्रांच्ड ब्राउन एल्गी है डिक्टियोटा, है ना। तो यहां पर आपको ओड वन को करेक्ट करना था, तो ये आपका हो गया थर्ड आंसर। नेक्स्ट आप देखिएगा Question 54, Euglena, Euglena Anabaena, Chlamydomonas, Ulothrix, Riccia, Funaria, Lycopodium. Unicellular eukaryotic protist है, एनाबीना नोस्टॉक बीजी होते हैं, Chlamydomonas unicellular green algae, Ulothrix green algae है, Riccia Bryophyta, Funaria moss, Bryophyta, Lycopodium pteridophytes है। यस, इनमें क्या इक्वलिटी हो सकती है, क्या समानता हो सकती है? Choose correct option regarding about organism, इनके बारे में तो ऑल आर यूनिसेलुलर यूकैरियोट गलत हो जाएगा, क्योंकि यूग्लिना यूनिसेलुलर यूकैरियोट बट एनाबीना प्रोकैरियोट है, और Chlamydomonas unicellular eukaryote but Ulothrix multicellular है, रिक्सिया फ्यूनेरिया ये तो मल्टीसेलुलर 100% है ही, ऑल आर मल्टीसेलुलर ये भी रॉन्ग हो जाएगा, all have chlorophyll A photosynthetic ability ये करेक्ट है। देखिएगा कुछ अपन फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया को छोड़ दें, except some photosynthetic bacteria, green sulphur और पर्पल सल्फर, हरे गंधक बैंगनी गंधक, जो you bacteria में जो बैक्टीरिया और some bacteria are autotrophic bacteria which have chromatophore और they have no true chlorophyll, they have primitive chlorophyll, bacterio chlorophyll, bacterioviridin, यानी जो आद्य वर्णक रखते हैं बैक्टीरियो क्लोरोफिल, बैक्टीरियोविरिडिन, हरे गंधक और बैंगनी गंधक बैक्टीरिया, उनको छोड़ने के बाद फर्स्ट टाइम साइनोबैक्टीरिया वो ऑर्गेनिज्म है जिन्होंने फर्स्ट टाइम ऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेसिस को परफॉर्म किया। ऑक्सी प्रकाश संश्लेषण को पहली बार किसने परफॉर्म किया? साइनोबैक्टीरिया, बीजीए। तो उनमें थाइलेकोइड होती है, ट्रू क्लोरोफिल ए। बस साइनोबैक्टीरिया से लेकर जितने भी अर्थ पे जो ऑक्सी फोटोसिंथेसिस शो करते हैं वो आप जानते हैं कि क्लोरोफिल ए रखते हैं। बस जो बैक्टीरिया है जिनमें पीएच सेकंड एब्सेंट होता है, नॉन ऑक्सीजनिक फोटोसिंथेसिस, अनॉक्सी प्रकाश संश्लेषण जो शो करते हैं ओनली बैक्टीरिया, ग्रीन सल्फर और पर्पल सल्फर, उनको छोड़ने के बाद जितने भी आपके फोटोसिंथेटिक और ऑक्सी फोटोसिंथेटिक उन सब में क्लोरोफिल ए यूनिवर्सल और सिमिलर है, तो ये 100% करेक्ट आंसर हो जाएगा, बाकी और नहीं हो सकते। All are belong to Chlorophyceae ये भी रॉन्ग हो गए, क्योंकि क्लोरोफाइसी से तो यहाँ पर केवल क्लेमाडोमोनास और यूलोथ्रिक्स है, बाकी ये ब्रायोफाइट है, ये टेरिडोफाइट है, ये प्रोटिस्ट है, ये मोनेरन है। यस, तो आप समझ सकते हैं कि भी हाँ सभी एकोशिकीय यूकैरियोट है, नहीं होगा, सभी बहुकोशिकीय स्वपोषी है, नहीं होगा, सभी में क्लोरोफिल ए वह प्रकाश संश्लेषण क्षमता होती है, सब है कि सब ऑटोट्रॉपिक है और क्लोरोफिल ए और ऑक्सी प्रकाश संश्लेषी है। यस, और ये क्लोरोफाइसिस ये भी नहीं होगा, तो करेक्ट आंसर यहाँ थर्ड हो गया। नेक्स्ट आप देखिएगा क्वेश्चन नंबर जो आपका 55 है, क्लियर। और 55 क्वेश्चन की बात अगर अपन आपके सामने करें तो देखिएगा कि which of the following absent in bryophyte, निम्न में से कौन ब्रायोफाइट में एब्सेंट है। देखो एल्गी में एम्ब्रियो एब्सेंट था, but first time embryo form हुआ, फुटसीडा कैप्सूल फॉर्म में, वो आपका ब्रायोफाइट तो एम्ब्रियो फॉर्मेशन प्रेजेंट है, फर्स्ट एम्ब्रियोफाइट प्लांट है, फर्टिलाइजेशन होती है जूडियोगेमी, फर्टिलाइजेशन है ही, फ्यूजन ऑफ गैमेट है। मोटाइल गैमेट एंथ्रेजोइड होता है मेल गैमेट, ये भी करेक्ट है, ये भी करेक्ट है। बट ट्रू रूट और वेस्कुलर टिश्यू, आप जानते हो कि ब्रायोफाइट नॉन वेस्कुलर क्रिप्टोगैमस है, असमन्वयी क्रिप्टोगेमिया है। आप जानते हो इनमें वेस्कुलर टिश्यू नहीं, तभी तो ट्रू टाइप के रूट स्टेम लीफ नहीं है, स्टेम लाइक लीफ लाइक हो सकता है बट ट्रू टाइप का नहीं है। तो ये आपका हंड्रेड परसेंट फोर आंसर आप इसका हो गया। नेक्स्ट आप देखिएगा question number fifty six, the pteridophytes are restricted to narrow geographical region because, Pteridophyta का भौगोलिक दृष्टि से वितरण सीमित ही है क्योंकि उनको फर्टिलाइजेशन के लिए वाटर की रिक्वायरमेंट होती है। ब्रायोफाइट में तो वेस्कुलर टिश्यू भी नहीं थी और bryophyte grow in cool damp places और required water for fertilization, clear. But pteridophyta also required water for fertilization, वहां वेस्कुलर टिश्यू तो प्रेजेंट है। और जो टेरिडोफाइटा का गैमेटोफाइट आता है प्रोथैलस, फ्री लिविंग होता है, बट वो भी कूल डैम्प प्लेसेस पे ग्रो करता है, उसको भी रिक्वायर कूल डैम्प प्लेसेस, ये एंशिएंट लाइन लिख रखी है, उसको भी ठंडे नम छायादार स्थान चाहिए होते हैं। जो प्रोथैलस होता है गैमेटोफाइट होता है, तो जो मुक्तजीवी बहुकोशिकीय प्रकाश संश्लेषी गैमेटोफाइट प्रोथैलस होता है उसको भी ठंडे नम छायादार स्थानों की जरूरत होती है, आवश्यकता होती है। तो ये करेक्ट है। They are vascular cryptogamous, ये नहीं, they need water for fertilization, ये भी है। तो बोथ फर्स्ट एंड थर्ड, एक और तीन आंसर आपका हो जाएगा दोनों, क्लियर। नेक्स्ट आप देखिएगा question number fifty seven, what is the ploidy level in root of pteridophyte. अरे भाई टेरिडोफाइटा का जो मेन प्लांट बॉडी होता है वो तो टू एन होता है, और मेन प्लांट बॉडी इनका क्या है, स्पोरोफिटिक बीजाणुभिद है, और स्पोरोफिटिक प्लांट बॉडी है टू एन, तो रूट स्टेम लीफ में डिफ्रेंशिएट है, तो रूट स्टेम लीफ की जो प्लोइडी है वो क्या है, टू एन है, क्लियर। ये लो जी, तो आप ध्यान दीजिएगा कि question number fifty eight, which statement is not correct about Cycas, कौन सा कथन साइकस के संदर्भ में सही नहीं है। तो ध्यान दीजिएगा, Cycas has small specialised root called coralloid root which are associated with N two fixing cyanobacteria, Nostoc Anabaena, तो ये करेक्ट है, हंड्रेड परसेंट है, पहले भी आ गया। Heterosporous, all gymnosperm are heterosporous, सभी जिम्नोस्पर्म विषमबीजाणुक है, ये भी सही है। Male and female gametophyte are free living, ये नहीं है भी। और साइकस डायसिस सही। आप जानते हो बेटा कि ब्रायोफाइटा में तो मेन प्लांट बॉडी गैमेटोफिटिक होता है, अल्टरनेट स्पोरोफिटिक आता है। टेरिडोफाइटा में मेन प्लांट बॉडी तो स्पोरोफिट है, स्पोरोफाइटिक है, बीजाणुविद है, जड़तना पत्ती है, बट अल्टरनेट आपका गैमेटोफिट आता है प्रोथलस, वो भी फ्री लिविंग है, ग्रीन है, मल्टीसेलुलर है, लेस ऑर्गेनाइज्ड है, इनकॉस्पियस है, अस्पष्ट है, छोटा है, बट फ्री लिविंग है, तो वहां भी फ्री लिविंग है। लेकिन ब्रायोटेरिडो में गैमेटोफाइट फ्री लिविंग है, बट जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म में गैमेटोफाइट हाईली रिड्यूस है, अत्यधिक हासित है, लिमिटेड नंबर टू थ्री सेल का मेल गैमेटोफाइट होता है एंजियोस्पर्म में तो, और फीमेल गैमेटोफाइट सेवन एट सेल का होता है, but gametophyte depend on sporophytic in gymnosperm और एंजियोस्पर्म, तो यहां पर फ्री लिविंग पॉसिबल ही नहीं, ये थर्ड। और साइकस डायसिस प्लांट है, ये हंड्रेड परसेंट करेक्ट है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है बेटा। और फिफ्टी एट, जो क्वेश्चन है अपने आप में यूनिक क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 58 का आंसर आपका थर्ड है, क्लियर। और फिर अपन कहते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 59। तो 59 आप देखिएगा, क्वेश्चन 59, गिवन डायग्राम रिप्रेजेंट, आपको दिया गया जो डायग्राम है वो मोस का है ब्रायोफाइटा में, हायर ब्रायोफाइट। ये आप देखते हैं कि स्टेम लाइक, ये इसके ऊपर ग्रीन ग्रीन जो आपकी लीव्स होती हैं, और ये यहाँ पर आपका क्या है, राइजोइड्स है। तो ये राइजोइड है, मल्टीसेलर ब्रांच है, ओब्लिक्यू सेप्टम है। तो ये गैमेटोफाइट है और इस गैमेटोफाइट पे ये क्या स्पोरोफिटिक बॉन्ड करता है, फूट सीटा कैप्सूल। फूट अंदर है इसके, फूट यहाँ है, फूट सीटा कैप्सूल। तो ये स्पोरोफिटिक है, टू एन है, ये एन है, गैमेटोफिटिक है, ठीक है। और ये क्या है भाई, ब्रायोफाइट है, मोसेज है। तो स्टेम लाइक लीफ लाइक है, बट ट्रू स्टेम लीफ नहीं है, वैस्कुलर टिश्यू नहीं है, लैक ऑफ वैस्कुलर टिश्यू, संवहन ऊतक नहीं है। तो ये क्या है, संवहनी क्रिप्टोगैमस नहीं, असंवहनी क्रिप्टोगैमस बिल्कुल करेक्ट है, नॉन वैस्कुलर क्रिप्टोगैमस है। आपको पता है बेटा, देखिएगा कि जो आइकलर ने क्लासिफिकेशन किया था प्लांट का, कि प्लांट को पहले दो ग्रुप में क्रिप्टोगेमिया, तो क्रिप्टोगेमिया मीन होता है जब sex organ, cryptogamia sex organ hidden form, not visible by naked eye, और फेनरोगेमिया मतलब विजिबल बाय नेक्ड आई, जैसे मेल कॉन फीमेल कॉन या फ्लावर दिखते हैं आपको, ठीक है। अब क्रिप्टोगेमिया के अंदर जैसे थैलोफाइटा, जहां tissue but non vascular thallophyta bryophyta, और टेरिडोफाइटा वैस्कुलर हो गया, और वहां जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म, क्लियर। तो ये बात आपकी होगी। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 60, select the incorrect statement given diagram. ये जो आपको डायग्राम एनसीईआरटी का दिया गया है इक्विसिटम का, टेरिडोफाइटा में Sphenopsida Equisetum, jointed stem first time, ये ब्रांच भी jointed, stem jointed, node internode, clear. ये जॉइंट एंड नोड, गांठ पोरी और इंटरनोड, और फिर ब्रांचेज, फिर स्केली लीव्स होती हैं, स्केली लीव्स यहाँ पर बताई गई थी, यानी नोड इंटरनोड, ये ऐसे स्केली लीव्स होती है वहां पर, सिलिका पार्टिकल का ये होता ही है। और आप जानते हैं कि हॉरिजॉन्टल स्टेमर राइजोम, ये एडवेंटियस रूट है, अपस्थानिक जड़ें हैं, ये क्षैतिज तना राइजोम है, ये जॉइंटेड स्टेम है, ये स्ट्रोबिलस है, क्लियर। तो यहाँ देखा plant body differentiate root stem leaves, बिल्कुल true type root stem leaf, adventitious root, rhizome या फिर ये मेन स्टेम, स्टेम और ये लीव्स आती हैं, ठीक है, इन इनके ऊपर फिर लीव्स आती है, scaly leaves, cataphylls. It is a medical plant and have jointed stem, ये भी करेक्ट है, ये भी करेक्ट है। औषधि पौधा भी संधि तना है। It is a homosporous pteridophyte, ये भी करेक्ट है, होमोस्पोरस होता है Equisetum. It is a dioecious plant, ये रॉन्ग है क्योंकि ये मोनोसियस होता है, दोनों सेक्स ऑर्गन एक पे ही होते हैं। आप समझ सकते हैं कि वैसे भी होमोस्पोरस है, क्लियर, समलैंगिकता है और एक ही टाइप की स्पोरेंजिया आएगी। तो यहाँ सीधा आप समझ सकते हो कि आ, मतलब मोनोसियस है, डाइसियस नहीं है, तो स्टेटमेंट आपका फोर क्या हो गया, इनकरेक्ट हो गया। नेक्स्ट आप देखिएगा क्वेश्चन नंबर 61, तो select wrong statement given below, निम्न में से असत्य कथन का आपको चुनाव करना है कि gymnosperm include trees and shrub plant, बिल्कुल जिम्नोस्पर्म मेनली ट्री नेचर ही होती है, कुछ एक्सेप्शन है जो श्रब है, बाकी हर्ब स्टेज एब्सेंट होती है, हर्ब यहाँ होता ही नहीं है, ये करेक्ट है। Coralloid root is symbiosis relation fungus और साइकस, ये गलत, फंगस नहीं साइनोबैक्टीरिया। कोरेलॉइड रूट होती है जो उसमें एनाबिना एजोली तो एजोला फर्न में होता है, एनाबिना साइकेडी वहां पर साइकस में होता है, तो वो नॉस्टॉक एनाबिना आपके होते हैं जो साइनोबैक्टीरिया, ये रॉन्ग हो गया। Gymnosperm are adapted for extreme temperature humidity wind, बिल्कुल सही है, क्योंकि जीरोफाइटिक एडेप्टेशन मतलब निडल सेप लीव्स होती है, थिक क्यूटिकल, सनकेन स्टोमेटार, ये सारे प्रेजेंट होते हैं। क्लियर बेटू, तो ये करेक्ट है। और pinnate and persistent leaves are found in Cycas, ये भी है, सही है। तो आपका सेकंड आंसर हो गया 61 का। क्लियर। अब अपन नेक्स्ट देखते हैं जो 60 क्यू 62 क्वेश्चन है, choose the incorrect statement from the following, निम्न में से असत्य कथन को आपको चुनना है। तो देखिएगा the most advance gametophyte which is found in mosses among bryophyte. देखिएगा कि ब्रायोफाइटा का जो डोमिनेंट या organised main plant body gametophyte होता है, और इनमें भी जो गैमेटोफाइट होता है तो लीवरवर्ट का, लोअर ब्रायोफाइट का, निम्न ब्रायोफाइट का, लीवरवर्ट का थैलस और मूलाबास, थैलस और राइजोइड्स में डिफरेंशिएट होता है। लेकिन आप जानते हैं कि हायर ब्रायोफाइट मोसेज में स्टेम लाइक, लीफ लाइक और rhizoid, true stem leaf absent but stem like, leaf like, तनासम, पत्तीसम और राइजोइड में होता है। और गैमेटोफाइट सबसे एडवांस ब्रायोफाइटा का होता है, सबसे रिड्यूस एंजियोस्पर्म का होता है, और स्पोरोफिटिक सबसे रिड्यूस ब्रायोफाइटा का होता है, सबसे एडवांस स्पोरोफाइट किसका होता है, एंजियोस्पर्म का होता है। क्लियर, तो ये आपका करेक्ट है। Highly reduce gametophyte which is having limited number of cell found in flowering plant, angiosperm में टू थ्री सेल का pollen grain male gametophyte, seven eight cell female gametophyte, तो गैमेटोफाइट हाईली रिड्यूस होता है और स्पोरोफाइटिक हाईली ऑर्गेनाइज्ड और डिप्लोन्टिक लाइफ साइकिल जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म। तो ये एंजियोस्पर्म के लिए करेक्ट स्टेटमेंट हो गया। भाई अत्यधिक हासित युग्मोद्भिद सीमित कोशिकाओं का, दो तीन कोशिकाओं का तो नर युग्मोद्भिद होता है आवर्त बीजों में, पुष्पी पादपों में, और सात आठ कोशिकाओं का मादा युग्मोद्भिद, और जो युग्मोद्भिद होता है निर्भर होता है बीजाणुद्भिद पर, ये आवर्त बीजों में और अनावर्त बीजों में होता है। फिर देखिएगा in both bryophyte and pteridophyte sporophytic is free living, bryophyte और टेरिडोफाइट दोनों में बीजाणु मुक्त जीवी, गलत बात हो गई ना। टेरिडोफाइटा में स्पोरोफाइटिक मैन प्लांट बॉडी होती है, टेरिडोफाइटा में फ्री लिविंग होता है, और अल्टरनेट टेरिडोफाइटा में गैमेटोफिटिक भी फ्री लिविंग होता है, दोनों फ्री लिविंग होते हैं। बट ब्रायोफाइटा में मैन प्लांट बॉडी क्या होती है, गैमेटोफिटिक। अभी बताया था कि ब्रायोफाइटा का मुख्य पादप शरीर उच्च संगठित गैमेटोफाइट होता है युग्मोद्भिद, और अल्टरनेट आपका स्पोरोफिटिक होता है। इस अर्थ पे एकमात्र प्लांट है, ओनली प्लांट ब्रायोफाइटा है जहां पर स्पोरोफाइट डिपेंड ऑन गैमेटोफाइट, बीजाणुद्भिद फुटसीटा कैप्सूल बीजाणुद्भिद युग्मोद्भिद पर निर्भर होता है, तो ये बेटा आपका इस कारण से आपका रॉन्ग हो गया। और गैमेटोफाइट ऑलवेज फ्री लिविंग, ये गलत हो जाएगा, गैमेटोफाइट ऑलवेज फ्री लिविंग होता ही नहीं है। आपसे पूछे इनकरेक्ट, तो इनकरेक्ट आपका सी और डी हो गया, सी और डी क्या हो गया आपका, इनकरेक्ट स्टेटमेंट हो गया। तो मैं कहता हूं बेटा बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, और जो 62 क्वेश्चन है उसका आंसर आपका क्या हो गया, सेकंड हो गया। क्लियर? आप देखते हैं नेक्स्ट। तो देखिए student question number 63, read the following statement, निम्न कथनों को पढ़ो। Possess chlorophyll A and C, carotenoid and xanthophyll. पर्णहरित ए सी और कैरोटेनॉइड और जेंथोफिल युक्त होता है। तो आप समझ सकते हैं कि ब्राउन एल्गी में क्लोरोफिल ए सी, कैरोटेनॉइड और जेंथोफिल में फ्यूकोजेंथिन, और फ्यूकोजेंथिन डोमिनेंट होता है पर उसकी अमाउंट के बेसिस पे ही वो ब्राउन से या ऑलिव ग्रीन से, सॉरी ऑलिव ग्रीन जैतूनी हरे से लेकर ऑलिव ग्रीन से लेकर ब्राउन के शेडेड में आपको दिखाई देते हैं। Cell wall usually covered by gelatinous coating algin and cellulose plus alginate होता है, ये भी। Gamete are pyriform and bear two lateral flagella, तो जो पायरीफॉर्म युग्मक नाशपाती आकार के होते हैं और टू लेटरली अटैच्ड, एक ऐसे एक से आपका टिन सेल, तो ये फ्लैजिला आपके होते हैं। और member are found primarily in marine habitat, प्राथमिक समुद्री आवासों में। तो ये किसका हो गया, फियोफाइसी, ब्राउन एल्गी हो गए, कैल्प हो गए। क्लियर? अच्छा क्वेश्चन नेक्स्ट आप देखिएगा, question number 64, mosses along with lichen are the first colonize rock and hence are of great ecological importance here. अच्छी लाइन है ना एनसीईआरटी की, कि मोसेज लाइकेन के साथ प्रथम वो सजीव थे जो सबसे पहले नग्न चट्टानों पे कॉलोनाइज हुए और उन्होंने ऑर्गेनिक एसिड सिक्रेट करके इन रॉक्स का, आप जानते हैं कि विदरिंग प्रोसेस की और सॉइल फॉर्मेशन को इंक्रीज करके और हायर प्लांट के लिए जो परिस्थितियां हैं, कंडीशंस है, वो अवेलेबल करवाया। तो यहाँ पर देखिएगा कि मोसेज और अलॉन्ग विथ लाइकेन, लाइकेन हो जाएगा फर्स्ट ऑर्गेनिज्म हो जाएगा इकोलॉजिकल, उनका इकोलॉजिकल इंपॉर्टेंस है। ये जो विदरिंग प्रोसेस है, सॉइल फॉर्मेशन है, इकोलॉजिकल है। तो आप समझ सकते हैं कि वैसे ब्रायोफाइट का इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस तो कुछ है ही नहीं, है ना, आप समझ सकते हैं। और बाकी ए, सब में इकोनॉमिकल दे रखा है या फिर आप जानते हैं एल्गी ऐसे दे दिया, तो आंसर थर्ड हो गया। अच्छा क्वेश्चन है। नेक्स्ट आप देखिएगा question 65, find wrong feature in reference of plasma membrane. Plasma झिल्ली के संदर्भ में गलत गलत कथन बताओ। Sugar moiety toward cytosol region, possible ही नहीं। शुगर मोइटी, शुगर तो आप जानते हैं कि हाइड्रोफिलिक है। फिर देखो फॉस्फोग्लिसरिड, ये करेक्ट है। एसिमेट्रिक नेचर करेक्ट है। क्वेसी फ्लूइड नेचर ऑफ प्रोटीन, ये गलत हो गया, यहाँ लिपिड होना चाहिए था। लिपिड के कारण क्वेसी फ्लूइड है, सेमी फ्लूइड है। Enable lateral movement of protein आता है यहाँ पे, है ना। तो प्रोटीन की अर्धतरल प्रकृति नहीं, लिपिड की अर्धतरल। और आप जानते हैं कि पार्श्वगति किसकी, प्रोटीन की, लेटरल मूवमेंट है ना। तो ये आपका क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। यहाँ से पूछा आपसे कि रॉन्ग स्टेटमेंट, तो रॉन्ग स्टेटमेंट आपका हो गया फर्स्ट और फोर यानी डी, तो ए एंड डी, तो आंसर will be second. तो जो 65 क्वेश्चन है उसका आंसर क्या हो गया बेटा जी, सेकंड आंसर आपका हो गया 65 क्वेश्चन का। क्लियर है। अब देखिएगा मैं आपसे बात करता हूं 66 क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखिएगा 66, ये देखा, read the following statement carefully and assign to their respective chamber. निम्न कथनों को ध्यानपूर्वक पढ़िए तथा इनको संबंधित कक्ष के अनुसार निर्दिष्ट करें। तो ध्यान से सुनना कि भाई solution with lower water potential, तो देखिएगा कि ए जो चैम्बर उसमें सोल्यूट पार्टिकल ज्यादा है, सोल्यूट इंक्रीज होता है, जैसे जैसे सोल्यूट इंक्रीज होगा तो वाटर पोटेंशियल लो होता है, क्योंकि वाटर मॉलिक्यूल की मूवमेंट में ये पेनेट्रेट बाद आती है, इंटरप्ट होती है। आप समझते काइनेटिक एनर्जी डिक्रीज होती है, डिफ्यूजन जो है मैं आपको बता दूं कि डिफ्यूजन प्रेशर लो होता है। तो यहाँ इसका psi W equals to psi S, तो आप जानते हैं सोल्यूट से सोल्यूट पोटेंशियल इंक्रीज हो रहा है, साई डब्ल्यू कम होगा, क्लियर। और वाटर यहाँ सोल्यूट कम है। Solution with lower water potential ये ए के लिए हो सकता है, बी के नहीं। Higher psi S with less negative value, तो हायर साई एस तो बी का होगा, लेस नेगेटिव वैल्यू, क्योंकि इसका तो मोर नेगेटिव वैल्यू आएगी, तो मोर नेगेटिव लेस वैल्यू हो जाएगी, ठीक है। फिर solution has higher osmotic potential और ऑस्मोटिकली एक्टिव भी देती है, ऑस्मोटिकली एक्टिव ए है आपका, तो यहाँ देखो जितना ज्यादा सोल्यूट होता है उतना ही ओपी ज्यादा होता है, ऑस्मोटिकली एक्टिव होता है ए, और सोल्यूट ज्यादा वाटर पोटेंशियल लो है, तो निम्न जल विभव भी है और परासरण रूप से अधिक सक्रिय, तो ए फर्स्ट और फोर हो जाएगा और बी में आपका क्या हो जाएगा सेकंड, कि निम्न ऋणात्मक मानयुक्त उच्च साई एस है ना, ये बी में की निम्न ऋणात्मक मानयुक्त उच्च साई एस क्यों, क्योंकि सोल्यूट कम है तो साई डब्ल्यू बराबर साई एस होगा। बस आप जानते हो लेस नेगेटिव, तो आप जानते हो कि लेस वैल्यू मोर नेगेटिव होती है, तो अब यहाँ लेस नेगेटिव तो आपकी क्या है, मोर वैल्यू आपका हो गया, क्लियर। तो इसके अकॉर्डिंग आपका आंसर क्या हो गया, फर्स्ट हो गया। नेक्स्ट आप देखिएगा क्वेश्चन 67, तो 67 देखिए बेटा कि बहुत इंपॉर्टेंट है, find the direction of water flow in ABC cell. तो यहाँ देखिएगा कि डीपीडी के अकॉर्डिंग कर लो और चाहे इस डीपीडी को वाटर पोटेंशियल में कन्वर्ट कर लो। देखो यहाँ ओपी ऑस्मोटिक प्रेशर और टर्गर प्रेशर दोनों दे दिया, तो एक फॉर्मूला होता है प्लांट सेल के लिए, क्लोज सिस्टम के लिए, डीपीडी बराबर ओपी माइनस टीपी, ठीक है। यहाँ ओपी सिक्स है, टीपी आपका थ्री है, तो डीपीडी थ्री आ गई यहाँ की, तो इस सेल की डीपीडी कितनी आ गई, थ्री। यहाँ पर साई एस माइनस एटीन होता है, ऑलवेज साई एस नेगेटिव होता है, साई पी आपका होता है सेवन, तो वाटर पोटेंशियल साई डब्ल्यू बराबर psi S plus psi P, तो यहाँ पर माइनस का एटीन प्लस सेवन तो कितना जाएगा इलेवन, बट साई डब्ल्यू बराबर माइनस डीपीडी होता है, ये इसको आप ओपी कंसिडर कर ले, तो ओपी और साई एस ऑस्मोटिक प्रेशर और जो पोटेंशियल और सॉल्यूट पोटेंशियल इक्वल होते हैं, मैथमेटिकली अपोजिट होते हैं, बाकी इक्वल होते हैं। तो यहाँ माइनस एटीन है। अब ध्यान दीजिएगा कि यहाँ माइनस एटीन तो यह ओपी एटीन हो गए, तो एटीन माइनस टी पी सेवन तो इलेवन आ गए या माइनस इलेवन हो गए, क्लियर। तो वो इलेवन है। यहाँ की डीपीडी कितनी होगी इलेवन, यहाँ की डीपीडी सीधी डीपीडी दी एट दे दी। अब वाटर फ्लो करता है लो डीपीडी से हाई डीपीडी, कि डीपीडी का ही ज्यादा यथार्थ प्रदर्शन आपका ना मोर एडवांस आपका वाटर पोटेंशियल, तो वाटर लो डीपीडी से तो हाई डीपीडी फ्लो करता है, लो डीपीडी से हाई डीपीडी और हाई वाटर पोटेंशियल से लो वाटर पोटेंशियल। तो यहाँ सबसे लो डीपीडी क्या है, सी की है, तो सी, सी से दोनों तरफ आएगा आपका वाटर, ए की तरफ भी आएगा और बी की तरफ भी आएगा। अब फिर आप जानते हैं कि भाई फिर लो से हाई है ना आपका, तो फिर बी से आपका वो सर ए से किधर जाएगा बी, तो ये आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा फोर हो जाएगा इसका। तो यहाँ देखिएगा कि करेक्ट आंसर इसका क्या बी फोर है, क्लियर। नेक्स्ट आप क्वेश्चन देखिएगा, question number sixty eight, sodium potassium pump in a cell is example of. एक कोशिका में सोडियम पोटेशियम पंप किसका उदाहरण है? तो आप भी जानते हो पंप जो अगेंस्ट कंसंट्रेशन ग्रेडियंट आयन को या किसी भी चीज को धकेलता पुश करता है, और पहले एटीपी कंज्यूम होती है, फोस्फोराइलेटेड होता है, तो sodium potassium pump active transport, three sodium and two potassium आप अच्छे से जानते हो। नेक्स्ट आप देखिएगा question sixty nine, if stem of plant is cut under state of tension xylem sap what will be the result. यदि एक पादप के तने को दारू की दस, रस की तनाव की दिशा में काटा जाए, भाई एक प्लांट है, ट्री नेचर है और ट्रांसपिरेशन फुल हो रहा था दोपहर के टाइम, बट आप जानते हो कि टेंशन आ गया नहीं, वाटर कॉलम टूट गया, उस कंडीशन में आप स्टेम को कट किया तो वाटर कॉलम नीचे गिर जाएगा, उसमें एयर भर जाएगी। यस, आप समझ सकते हैं ना, जैसे स्ट्रो से आप जूस को सक करते हैं, तेजी से खींच रहे हैं, खींचना छोड़ देंगे तो नीचे गिर जाएगा वाटर कॉलम, है ना। तो यहाँ है कि xylem sap sprout out possible नहीं हो, तब होता है जब ट्रांसपिरेशन नहीं हो, टेंशन नहीं हो और, अ, स्टोमेटा क्लोज हो और वाटर का एक्टिव एब्जॉर्प्शन रूट प्रेशर हो, तब की पॉसिबल, वो भी स्मॉल हाइट तक, है ना। Xylem sap will accumulate cut surface, ऐसा भी नहीं है। The cut surface will form air bubble, नहीं। Air will be pulled into the xylem, दारू में वायु की क्यों खाली हो गया, वो गिर गया, जल स्तंभ खाली पड़ गया, तो अगर खाली नलिका में क्या भर जाती है, आप जूस को खींचना बंद कर देंगे तो नीचे गिर जाएगा, तो आप उसमें क्या भरेगा, एयर ही भरेगा। तो फोर आंसर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट आप देखिएगा question number seventy, which one may be helpful to reestablish the continuous chain of water in xylem under after transpiration tension. ये आ गया ना कि यहाँ पर जल तनाव में जब वाटर कॉलम ब्रेक हो जाता है तो उस वाटर कॉलम को वापस कंटिन्यू करने के लिए क्या काम में आता है, तो वाटर कॉलम को कंटिन्यू करने के लिए रूट प्रेशर। ये अच्छा क्वेश्चन आपको दे रखा मूल दाब, कि मूल दाब टूटे हुए जल स्तंभ को पुनः बनाने में जो ब्रेक हो गया उसको, तो अच्छा क्वेश्चन है। नेक्स्ट आप देखिएगा question seventy one, loading of the phloem setup पोसवा लदान, तो आंसर दे रखा है कि जैसे ही ये सोर्स का सीव ट्यूब है और यहाँ कंपेनियन सेल है, यहाँ सोर्स पर जो लीव्स है जनरली ग्रीन है, मेसोफिल सेल, यहाँ ग्लूकोज केमिकली एक्टिव है, ऑस्मोटिकली एक्टिव है, फिर glucose convert in sucrose disaccharide जो नॉन रिड्यूसिंग शुगर है, osmotically active but chemically inactive है, तो फिर सुक्रोज का लोडिंग होता है सुक्रोज पंप के थ्रू। जैसे ही लोडिंग हुआ सुक्रोज हाइपरटोनिक कंडीशन तो पास से वाटर आ गया, तो यहाँ हाई टीपी और नीचे आपका लो टीपी, यानी मेनली फिर प्रेशर ग्रेडियंट है, लेकिन उसमें सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ आंसर लिखे वाटर पोटेंशियल, क्योंकि वाटर एक्स्ट्रा आने से यहाँ का वाटर पोटेंशियल हाई हो गया और वहाँ वाटर पोटेंशियल लो हो गया, तो मोर करेक्ट आंसर आपका सेकंड हो जाएगा। मतलब pressure high TP low TP possible है, लेकिन वाटर पोटेंशियल ग्रेडियंट जो डायरेक्ट लाइन है एनसीईआरटी की, तो आप जानते हो जल विभव प्रवणता, तो मोर करेक्ट आपका हो जाएगा। क्लियर, ऑस्मोटिक फ्लो पर मतलब ही नहीं है। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 72, the water potential and osmotic potential of pure water. तो भाई एकदम प्योर वाटर है, तो प्योर वाटर का वाटर पोटेंशियल मैक्सिमम और उसको मैक्सिमम को अपन नॉर्मल टेम्परेचर पर भी जीरो कंसिडर करते हैं। क्लियर, और वैसे भी ओपी प्रॉपर्टी ऑफ सोल्यूट या कैरेक्टर ऑफ सोल्यूट होता है, OP directly proportional concentration of solute, विलेय की सांद्रता विलेय है ही नहीं, शुद्ध विलायक है, तो ऑस्मोटिक प्रेशर भी क्या हो गया, जीरो। क्लियर, और साई डब्ल्यू जीरो तो फिर आपका साई एस है ही नहीं, तो आप समझ रहे हैं कि जीरो जीरो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 73, consider the following four statement A D and select the option which include the correct ones only. निम्नलिखित चार कथनों को विचार कीजिए, केवल सही कथनों वाला आपको विकल्प चुनना है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बेटा, आराम से देखो। Substance that have hydrophobic moiety find it difficult to pass through the membrane, ये तो रॉन्ग हो गया। हाइड्रोफोबिक है तो नॉन पोलर है, फैट सोल्यूबल है, वसा में घुलनशील है, जल विरागी, तो वो तो बिल्कुल फास्टर इजी वे में डिफ्यूज हो जाएगा। Clear, pressure potential is usually positive through in plant, negative potential plays an major role in water transport. भाई जनरली जो ट्रिगर प्रेशर होता है पॉजिटिव होता है, हाई टीपी से लो टीपी प्रेशर फ्लो हाइपोथेसिस होती है, मास फ्लो फ्लोएम ट्रांसलोकेशन होता ही है, है ना। और आप जानते हैं कि जनरली सेल के लिए, टर्जिड सेल के लिए टीपी पॉजिटिव होता है, और अगर फ्लैसिड सेल टीपी जीरो। क्लियर, हाँ एक ही कंडीशन में तो प्लाज्मोलाइज सेल हो फिर या ट्रांसपायरेशन पुल जब होता है, long distance ascent of sap, रस का आरोहण होता है, जाइलम सेप का ट्रांसलोकेशन होता है, वहां पर आपका ट्रांसपिरेशन पुल तो वहां नेगेटिव कंडीशन में आपका होता है, ये करेक्ट है। Movement through the apoplast does not involve crossing the membrane, ये सही है, एपोप्लास्ट द्वारा होने वाला परिवहन में कोशिका झिल्ली नहीं है। और cobalt chloride paper which turn colour absorb water in use to study water loss, तो ट्रांसपिरेशन की रेट का जो विभेदात्मक अध्ययन हो जाता है ना, कोबाल्ट क्लोराइड पिंक कलर का आपका हो जाता है। क्लियर, तो यहाँ जो आपका क्वेश्चन 73 है, तो 73 का आंसर आपका फर्स्ट होगा कि statement B C D correct है। भाई जो statement B C D correct है, लेकिन ए आपका क्या है, इनकरेक्ट है। आपसे क्या पूछा है, करेक्ट पूछा है। क्लियर, तो नेक्स्ट आप देखिएगा नेक्स्ट देखिएगा question number 74, water and mineral absorb by root are transported by. तो जो रूट वाटर मिनरल एब्जॉर्ब करती है वो रूट जाइलम से लीफ जाइलम तक जाइलम के थ्रू ट्रांसलोकेट होते हैं, जाइलम हो जाएगा। And the organic matter synthesize in leaves, generally leaves source होती है, transported to other part of plant through phloem, phloem आपका हो जाएगा। क्लियर? तो यहाँ पर आपका जाइलम, लीव्स और फ्लोएम, करेक्ट आंसर ये बैठता है। तो 74 जो क्वेश्चन है उसका आंसर आपका थर्ड हो जाएगा। क्लियर? नेक्स्ट आप देखिएगा question 75, the stomatal apparatus include, रंध्रीय उपकरण में सम्मिलित है। तो stomatal apparatus and guard cell नहीं, आप जानते हो स्टोमेटल एपरेचर होता है, किडनी शेप्ड आपकी गार्ड सेल होती हैं और गार्ड सेल ये किडनी शेप्ड गार्ड सेल होती हैं। क्लियर? ये पोर होता है, ये गार्ड सेल होती हैं और सराउंडिंग आप जानते हैं कि सब्सिडरी सेल्स होती हैं, तो ये सब्सिडरी सेल्स आपकी होती हैं। क्लियर? तो स्टोमेटल एपरेचर रंध्र छिद्र होता है, गार्ड सेल होती है एंड सराउंडिंग सब्सिडरी सेल्स आप जानते हैं कि ये रंध्रीय उपकरण में या स्टोमेटल एपरेटस में इंक्लूड होता है। नेक्स्ट आप क्वेश्चन देखिएगा, question number 76, if a pressure greater than atmospheric pressure is applied to a solution, यदि विलयन दाब वायुमंडलीय दाब से अधिक हो तो विलयन समय जल विभव क्या होगा? भाई आप जानते हैं कि साई डब्ल्यू प्योर वाटर का जीरो होता है फॉर ए सॉल्यूशन, विलयन के साई डब्ल्यू बराबर साई एस होता है। क्लियर? फिर भी आप एटमॉस्फेरिक नॉर्मल टेम्परेचर प्रेशर पे अब आप अप्लाई एक्स्ट्रा प्रेशर अप्लाई करते हैं, प्रेशर एक्स्ट्रा करते हैं तो वाटर पोटेंशियल इंक्रीज होता है। क्लियर? नेक्स्ट आप देखिएगा question number 77, rate of diffusion affected by, विसरण की दर, कंसंट्रेशन ग्रेडियंट। भाई आप जानते हो सिंपल डिफ्यूजन तो अकॉर्डिंग कंसंट्रेशन ग्रेडियंट ही होता है, पैसिव ट्रांसपोर्ट सिंपल या फैसिलिटेड, तो कंसंट्रेशन ग्रेडियंट पे डिपेंड है ही है, high to low, permeability of membrane पे है ही, टेम्परेचर एंड प्रेशर, तो ये सारे फैक्टर आपके हो गए, ऑल ऑफ these आपका हो गया, सीधा एनसीईआरटी स्टेटमेंट है। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 78, which one of the following will not directly affect transpiration, निम्न में से कौन वाष्पोत्सर्जन को प्रत्यक्ष रूप से प्रभावित नहीं करता? टेम्परेचर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, light directly proportional, wind speed पहले ही बता चुके तीनों एक्सटर्नल फैक्टर है। और आप जानते हो कि फिर प्लांट फैक्टर होते हैं जैसे लीव्स है, सरफेस एरिया है, वो बट स्टोमेटा का परसेंटेज है, बट क्लोरोफिल कंटेंट का कोई मीन नहीं है, तो यहाँ पर फोर्थ आंसर आपका हो जाएगा कि पर्णहरित का कोई मतलब ही नहीं है वाष्पोत्सर्जन में। नेक्स्ट आप देखिए question 79, the lower surface of leaf will have more number of stomata in a, कि पत्ती की निचली सतह पर अगर रंध्र ज्यादा है, आप दिमाग लगाओ कि मोनोकोट जो होता है आइसोबायलेटरल एम्फीस्टोमेटिक इक्वल नंबर होता है, डाइकोट में या तो अपर पे होता ही नहीं है, लोअर पे ही मैक्सिमम होते हैं, तो हाइपोस्टोमेटिक लीव्स होती है, डोर्सिवेंट्रल लीव होती है, डाइकोट लीव, पृष्ठाधारी द्विबीजपत्री पत्ती होगी, है ना, जो आप जानते हैं हाइपोस्टोमेटिक होती हैं। नेक्स्ट आप देखिएगा question 80, the form of sugar transported through phloem. तो फ्लोएम के अंदर मैंने कहा था ना कि ग्लूकोज फॉर्म होता है तुरंत सुक्रोज में कन्वर्ट होता है डाइसेकेराइड में, नॉन रिड्यूसिंग शुगर है, तो आपका थर्ड आंसर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट आप देखिएगा question 81, the process of guttation take place, बिंदु स्राव की प्रक्रिया संपन्न होती है।
तो जो बिंदु स्राव की प्रक्रिया कैसे संपन्न होती है, when the root pressure is high and the rate of transpiration is low, कि जब मूल दाब उच्च हो और वाष्पोर्जन की दर क्या हो, कम हो, है कि नहीं है। तो भाई जब रूट प्रेशर आप जानते हो कि हाई होता है और वाष्पोर्जन नहीं होता है तभी आपका गटेशन प्रोसेस होती है, बता चुके हैं आपको। क्लियर। नेक्स्ट आप देखिएगा कि which of the following is an example of imbibition, निम्न में से कौन सा एक अंतः शोषण या अंतः शोषण का आपका उदाहरण है। क्लियर। तो देखिएगा यहाँ पर अपन 81 का आंसर आपका फर्स्ट हो गया। 82 की बात करते हैं तो यहाँ पर देखिएगा कि uptake of water by root hair नहीं, exchange of gases in stomata नहीं, swelling of seed when put in soil, तो ये आपका करेक्ट है कि जब सीड जर्मिनेशन होता है तो इम्बाइबेशन ही हेल्प करता है उसके अंदर। क्लियर। तो उसका आपका थर्ड हो गया। नेक्स्ट अपन देखते हैं बेटा, नेक्स्ट आप देखिएगा question number 83, water potential of pure water is at standard temperature equal to, शुद्ध जल का जल विभव मानक ताप पर, तो एकदम प्योर वाटर है तो मैक्सिमम वाटर पोटेंशियल और अपन उसको कंसिडर करते हैं psi W equal to zero. Clear. Next आप देखिएगा question number 84, which one is wrong statement in reference of given diagram, दिए गए चित्र के संदर्भ में कौन सा गलत कथन है। तो अपन को यहाँ पर रॉन्ग स्टेटमेंट देखना है जो अपन को डायग्राम दिया गया है। क्लियर। और फिर आप समझ सकते हैं बेटा बहुत ही इंपॉर्टेंट, यहाँ से अपन को क्वेश्चन 84 जो आपका है, तो देखिएगा कि यहाँ आपको दे रखा है बेटा कि ये देखो जो कैविटी यहाँ पर दे रखी है, अब देखो एरो A1 और A2 indicate the evaporation water from leaf, कि लीफ से वाष्पीकरण को इंगित करते हैं इवेपोरेशन, जबकि यहाँ आप जानते हैं कि ट्रांसपिरेशन होता है। क्लियर। तो आप देखते हैं बेटा कि यहाँ इवेपोरेशन को इंगित करते हैं, ठीक है। फिर देखो पर्ण में after filled air space in leaf set up a pressure gradient between palisade and spongy tissue, water filled air space setup as a pressure gradient. Clear. और फिर आप देखते हैं कि between outside air space through the stomata और gradient is transmitted through photosynthetic and xylem cavity due to evaporation हो गया। क्लियर। तो जो आपका 84 क्वेश्चन है बेटा, तो 84 क्वेश्चन के अंदर जो आपसे पूछा है कि रॉन्ग स्टेटमेंट कौन सा है, कथन गलत है, है ना। तो यहाँ पर ये देखिएगा कि वायु अवकाश खंभ उत्तक और स्पंजी मृतक मध्य एक दाब प्रवणता स्थापित करते हैं, नहीं ये ऐसा नहीं, खंभ और स्पंजी में थोड़ी करते हैं। सेकंड आंसर आपका रॉन्ग हो गया, बाकी आपका करेक्ट। क्लियर, ये बात आपकी हो गई, क्योंकि वीपीडी जो होता है वेपर प्रेशर डिफेक्ट, तो वीपीडी कैविटी और एटमॉस्फेयर के बीच में होता है ताकि डिफ्यूजन हो जाए। यस, ये आपकी सारी बात है। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 85, fusion of two motile gamete which are dissimilar in size termed as. अगर दोनों ही मोटाइल हैं तो दोनों मोटाइल हैं गैमेट और एक स्मॉल और एक लार्ज है, क्लियर, तो ये एनाइसोगेमी है, एनाइसोगेमी। देखिए बेटा कि isogamy when the fusion of two similar gamete, तो सिमिलर साइज फॉर्म के गैमेट होंगे। अब अगर फ्लैजिला होगा तो दोनों पे फ्लैजिला होगा, बोथ है फ्लैजिला, तो फ्लैजिलेटेड आइसोगेमी होगी, फ्लैजिलेटेड आइसोगेमी इन क्लेमाडोमोनास। और फ्लैजिला लैक होगा, एब्सेंट होगा, दोनों पे एब्सेंट होगा, बोथ लैक फ्लैजिला, तो नॉन फ्लैजिलेटेड आइसोगेमी स्पाइरोगायरा हो गया। और in anisogamy both are flagellated but one is small second is large. और in oogamy one small male gamete small और मोटाइल फ्लैजिलेटेड, फीमेल लार्ज और स्टेटिक होता है, तो वो ऊगेमी होती है। तो यहां पर आपका एनाइसोगेमी हो जाएगा, क्लियर। यहां आप एनाइसोगेमी आप देख लेना, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इसका इंग्लिश से आपको देखना होता है, क्लियर। असमान आकार के युग्मों का संलयन आपसे पूछा है, क्लियर। आप देखिएगा नेक्स्ट अपन बात करते हैं question, holdfast stipe frond constitute the plant body in case of. संलग्नक स्थापनांग वृंत और पर्पर्ण किस पादप का निर्माण करते हैं? तो ब्राउन एल्गी के अंदर होल्ड फास्ट, फिर स्टाइप वृंत होता है और ये फ्रॉन्ड पर्पर्ण। तो इस प्रकार ये ब्राउन एल्गी में फ्रॉन्ड होता है, फिर एक स्टाइप वृंत होता है, फिर आप जानते हैं कि क्या होल्ड फास्ट होती है, और यहाँ एयर ब्लेडर या एयर वेसिकल्स होती हैं, तो ये इस प्रकार लहराते हैं कैल्प। यस, तो ये बेटा फ्रॉन्ड का होना और ये लीफी एल्गी आपके हो गए, ये फियोफाइसी ब्राउन एल्गी है। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 87, a plant show thallus level of organisation, show rhizoid, haploid, need water to complete life cycle, male gamete motile antherozoid. तो ब्रायोफाइटा का मेन प्लांट बॉडी गैमेटोफाइट होता है, थैलस जनरली थैलोइड होता है, और आप जानते हो कि हैप्लोइड है, माइटोसिस से गैमेट प्रोड्यूस करता है। राइजोइड लीवरवर्ट में यूनिसेलुलर अनब्रांच होते हैं और मोसेज में मल्टीसेलुलर ब्रांचेज होते हैं। Water is essential for fertilization, water required होता है। तो ये किस में आएगा? एंथ्रेजोइड होता है, कोमा सेप। तो ये सारा किसका करेक्टर है? ब्रायोफाइटा। क्योंकि टेरिडोफाइटा में वेस्कुलर रूट स्टेम लीफ होती है, जिम्नोस्पर्म में हाईली ऑर्गेनाइज्ड होता है और मोनोकोट भी हाईली ऑर्गेनाइज्ड है, क्लियर। और यहाँ स्पोरोफिटिक मेन प्लांट बॉडी, यहाँ गैमेटोफिटिक है, और thallus plus rhizoid in liverwort, clear. तो ये आपका हो गया। नेक्स्ट आप देखिएगा क्वेश्चन नंबर 88, प्रोटोनिमा is. तो प्रोटोनिमा स्टेज मोस के गैमेटोफाइट की फर्स्ट स्टेज है ना, मोस की युग्मोद्भिद प्रथम अवस्था प्रोटोनिमा है, तो स्पोर की जर्मिनेशन से बनती है हैप्लोइड, तो haploid and found in moss, correct. Diploid नहीं हो सकती, diploid and found in pteridophyte नहीं हो सकती, हैप्लोइड नहीं हो सकती टेरिडोफाइटा में। यस, तो आप जानते हैं कि भाई अगुणित तथा मोस में पाया जाता है प्रोटोनिमा, द्विगुणी तो हो ही नहीं सकता है। क्लियर। नेक्स्ट अपन देखते हैं। Clear. 89, the giant redwood tree, sequoia होता है ना, रेडवुड ट्री सिकुआ, टालेस्ट जिम्नोस्पर्म, तो सिकुआ आप जानते हो कि जिम्नोस्पर्म है। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 90, fusion between one large non motile static female gamete and a smaller motile male gamete. तो अगर मेल गैमेट स्मॉल हो मोटाइल हो, फीमेल गैमेट लार्ज स्टेटिक हो, तो आपकी उगेमी होती है, उगेमस प्रकार का एडवांस, उगेमस सबसे एडवांस भी मैंने अभी आपको समझा ही दिया बाकी। क्लियर। नेक्स्ट आप देखिएगा क्वेश्चन 91, तो 91 question, many species are among the 70 species of marine algae. तो many species of Porphyra red algae, Porphyra समेत लेमिनेरिया सार्गसम ब्राउन एल्गी, तो ये ब्राउन और ये रेड। तो ये आपका 91 का जो, अ, मतलब फूड सप्लीमेंट के रूप में यूज होती है। तो 91 जो आपका क्वेश्चन है बेटा उसका आंसर 4 हो गया। क्लियर। और फिर आप देखिएगा नेक्स्ट एनसीईआरटी स्टेटमेंट है। तो नेक्स्ट आप देखिएगा 92, evolutionary the first terrestrial plant which possess vascular tissue, उद्विकासी दृष्टि से प्रथम स्थलीय पादप, अकॉर्डिंग इवोल्यूशन, इवोल्यूशनरी जो फर्स्ट वेस्कुलर प्लांट है और मोस्ट प्रिमिटिव लिविंग और फॉसिल वेस्कुलर प्लांट, इस पृथ्वी पर सबसे आदिम, चाहे वो जीवित हो और जीवाश्म हो, अगर कोई संवहनी पादप है और प्रथम संवहनी और टेरिडोफाइट ही है, तो सबसे आदिम जीवित और जीवाश्मी संवहनी पादप टेरिडोफाइट्स ही है बेटा। तो ये आप जानते हो कि फर्स्ट वेस्कुलर लैंड प्लांट यही है। नेक्स्ट आप देखिएगा question 93, uh, which algal group have similarity in pigment composition, कौन सा शैवाल समूह वर्णिकी संगठन में समानता रखता है? रेड एल्गी में chlorophyll AD, phycoerythrin, brown algae में एसी होता है, ग्रीन एल्गी में एबी, ब्लू ग्रीन में ए सी होता है, कैल्प और डायटम, तो कैल्प तो ब्राउन एल्गी क्लोरोफिल एसी और डायटम में भी आपका क्लोरोफिल एसी है, फ्यूकोजेंथिन। क्लियर। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट आंसर है। डायटम और यूग्लिनोइड में नहीं कि यूग्लिनोइड में क्लोरोफिल ए बी होता है, तो आप समझ सकते हैं कि देखो कैल्प और डायटम में क्लोरोफिल एसी आपका हो जाएगा। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 94, green algae are considered as ancestor of the higher plant due to their resemblance with higher plant, कि हरे शैवाल उच्च पादपों के पूर्वज या उच्च पादपों के सबसे निकट माने जाते हैं, सबसे एडवांस एल्गी है हरे शैवाल। तो भाई क्यों? कि type of pigment chlorophyll A और बी हायर प्लांट के सिमिलर होता है, beta carotene, cell wall composition cellulose pectose वो भी सेम है, type of store food simple starch वो भी सेम है, ऑल ऑफ द अबोव सभी आपका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट आप देखिएगा 95, classification of algae mainly based on, शैवालों का वर्गीकरण मुख्यतः किस पर आधारित है? Reproductive organ, structure of spore, pigment. तो mainly based on type of pigment. ये सीबीएसई 2009 का क्वेश्चन है कि शैवालों का वर्गीकरण मुख्यतः वर्णकों के आधार पर है। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 96, a leafy gametophyte plant with multicellular rhizoid and sporophyte differentiated into foot seta capsule should be belong. बहुकोशिकीय मूलाभास, यानी राइजोइड आपके यूनिसेलुलर नहीं है, लीवरवर्ट में यूनिसेलुलर होते हैं, मोसेज में मल्टीसेलुलर ब्रांच्ड होते हैं, ओब्लिक्यूली सेप्टा। फिर आपका दे रखा है लीफी गैमेटोफाइट, कि लीवरवर्ट में थैलस और राइजोइड होता है, लीफी गैमेटोफाइट मोसेज में होता है, यस। और फिर आपको दे रखा है कि फूड सीटा कैप्सूल में अच्छे से डिफरेंशिएट हो, तो ये किससे रिलेट है? सिलोप्सिडा नहीं, हिपेटिकोप्सिडा लीवरवर्ट होता है उससे नहीं, ब्रायोप्सिडा, ये ब्रायोफाइटा के दो हैं, लीवरवर्ट और मोस, बट सबसे एडवांस आपके मोस हो जाएगा। और मोस में ये मल्टीसेलुलर राइजोइड होते हैं, ये स्टेम लाइक बताया था आपको, फिर ये इस पे लीफ ऐसे होती है लीफ लाइक, और फिर ये मल्टीसेलुलर ब्रांच डी राइजोइड, और ये ओब्लिक्यूली सेप्टा। तो ये किसमें होता है? मोसेज में, और ये ब्रायोप्सिडा क्लास होती है, एडवांस ब्रायोफाइट। क्लियर। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 97, root first originated in. भाई आप जानते हो कि जो लैंड प्लांट या टेरेस्ट्रियल प्लांट है, स्थलीय पौधे, उनकी उद्विकास से सफलता, इवोल्यूशनरी सक्सेस, इवोल्यूशन सक्सेस के लिए सबसे पहले क्या चाहिए था? Root formation. तो जब वैस्कुलर टिश्यू है तो रूट फॉर्मेशन हुआ, वैस्कुलर प्लांट फर्स्ट है टेरिडोफाइट, तो रूट फॉर्मेशन, फिर आप जानते हो वैस्कुलराइजेशन, संवहनीकरण, और फिर आपका क्यूटिलाइजेशन। तो आप समझ सकते हैं कि वो टेरिडोफाइट्स होंगे। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 98, moss peat is use as packaging material for sending flower live plant to distant places. कि पुष्प और जीवित पादपों को दूरस्थ स्थानों पर भेजने के लिए मॉस पीट पैकेजिंग सामग्री। जनरली देखो ब्रायोफाइटा का इकोलॉजिकल इंपॉर्टेंस ही है, पारिस्थितिक महत्व है, बेर रॉक पे आए विदरिंग की इकोलॉजिकल इंपॉर्टेंस है। मॉस एक ऐसा है उसमें स्पेगनम है, स्पेगनम जो मार्सी रीजन में होता है, दलदल में होता है, तो पार्सली डिग्रेड हो पाता, ऑक्सीजन वहां होती नहीं है। तो पीट सबसे लोवेस्ट कैटेगरी का जो फ्यूल है, पीट मॉस, पीट कोल, पीट बना तो उसको पीट मॉस बोलते हैं। फिर ग्रीन कारपेट की तरफ फैल जाता है, ग्रीन कारपेट मॉस बोलते हैं। और स्पेगनम एब्जॉर्बमेंट कॉटन, यानी उसमें अवशोषण की क्षमता होती है, तो वो इसके अलावा उसमें हाइग्रोस्कोपिक नेचर है, वाटर को होल्ड करता है, तो जो लिविंग प्लांट है उनको अगर डिस्टेंट एरिया तक भेजना हो तो पैकेजिंग सामग्री के रूप में, क्यों? क्योंकि वो आर्द्रता ग्राही है, वाटर को होल्ड करता है, हाइग्रोस्कोपिक ज्यादा अच्छा होगा। क्लियर। नेक्स्ट अपन बात करते हैं कि भाई in which one of the following male and female gametophyte also do not a free living independent existence. किसमें नर तथा मादा युग्मोद्भिद स्वतंत्र अस्तित्व नहीं रखते हैं? भाई देखो सीधा याद रखना है कि युग्मोद्भिद होता है ना, गैमेटोफाइट ब्रायोफाइटा का मेन प्लांट बॉडी होता है, टेरिडोफाइटा में अल्टरनेट आता है लेकिन फ्री लिविंग आता है, स्वतंत्र जीव प्रोथैलस। बट आप जानते हो कि गैमेटोफाइट ब्रायोफाइटा टेरिडोफाइटा में फ्री लिविंग है, बट जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म में gametophyte is not free living, it is reduced and male and female gametophyte depend on parent sporophyte in gymnosperm और एंजियोस्पर्म। तो यहां देखिएगा पोलिट्राइकम तो मोस है, यहां तो फ्री लिविंग होता है, टेरिस और फ्यूनेरिया तो ये मोस है, ब्रायोफाइट है, ये टेरिडोफाइट है, यहाँ फ्री लिविंग है। बट सिड्रस जिम्नोस्पर्म है, तो सिड्रस में आप जानते हो कि फ्री लिविंग नहीं है। और ये बेटा आप देखो कि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आ चुके हैं, ए PMT और उसके बाद NEET के। फिर देखिएगा next question hundred, which one of the following has haplontic life cycle. निम्न में से कौन सा एक अगुणित जीवन चक्र रखेगा? भाई वीट है ना, ये तो एंजियोस्पर्म है, जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म में तो डिप्लोन्टिक लाइफ साइकिल होता है बेटा, क्योंकि हाईली ऑर्गेनाइज स्पोरोफिटिक और अल्टरनेट हाईली रिड्यूस गैमेटोफाइट आता है। बीजाणुद्भिद उच्च विकसित और एकांतरित युग्मोद्भिद जो बहुत ही ज्यादा हासित होता है। फिर फ्यूनेरिया मोस है, ब्रायोफाइटा में हैप्लोडिप्लोन्टिक होता है, पॉलीट्राइकम में भी हैप्लोडिप्लोन्टिक होता है। ऑस्टिलेगो, तो बेटा जितने भी फंजाई है ना, फंजाई की सारी सेल्स क्या होती है, एन होती है, हैप्लोइड होती है। तभी तो ड्यूरिंग सेक्सुअल रिप्रोडक्शन फंजाई में लैंगिक जनन के तीन पॉसिबिलिटी होती है, प्लाज्मोगेमी, तीन स्टेप होती है प्लाज्मोगेमी। तो दो हैप्लोइड गैमेट या सेल फ्यूज होती प्लाज्मोगेमी, अगर उनके न्यूक्लियस फ्यूज हो जाए तो कैरियोगेमी, और कैरियोगेमी का रिजल्ट होता है सिनकैरियन या डिप्लॉइड न्यूक्लियस जाइगोट, और आफ्टर कैरियोगेमी क्या होता है, मियोसिस। तो तुरंत ही मियोसिस होता है आफ्टर कैरियोगेमी, मियोसिस, क्लियर। तो फिर हैप्लोइड स्पोर आपके फॉर्म होते हैं, क्लियर। तो वहां जाइगोटिक मियोसिस it mean आपका हैप्लोन्टिक लाइफ साइकिल होता है, हैप्लोन्टिक लाइफ, ऑस्टिलेगो यहां पर हो जाएगा। इसी प्रकार क्लेमाइडोमोनास देखिएगा कि क्लेमाइडोमोनास भी हैप्लोइड होता है, सिंगल सेल है, मियोसिस पॉसिबल नहीं, माइटोसिस से गैमेट बनेंगे, एन एन फ्यूज हो जाएंगे, टू एन जाइगोट में तुरंत मियोसिस, जाइगोटिक मियोसिस और हैप्लोन्टिक लाइफ साइकिल। क्लेमाइडोमोनास है, स्पाइरोगायरा, यूलोथ्रिक्स या फंजाई में सभी में आपका हैप्लोन्टिक लाइफ साइकिल होता है, क्योंकि वहां प्लाज्मोगेमी कैरियोगेमी तुरंत आपका क्या मियोसिस हो जाता है, क्लियर। नेक्स्ट अपन बात करते हैं question number 101, mannitol is the store food. आप अच्छे जानते हैं सिंपल स्टार्च ग्रीन एल्गी का होता है, मैनिटोल कार्बोहाइड्रेट जो अल्कोहलिक शुगर है ब्राउन एल्गी का होता है, और फ्लोरिडिन स्टार्च रेड एल्गी का होता है। सारे क्वेश्चन APMT के रिपीट क्वेश्चन है, यस। नेक्स्ट आप देखिएगा बेटा question number one two one hundred two, phylogenetic system of classification based on. मैंने आपको बताया था कि जातिवर्ती किस पर है बेस्ड, भाई ग्रोस मॉर्फोलॉजी, संपूर्ण आकार के लक्षण, फिर एनाटॉमिकल बायोकेमिकल लेने के बाद इवोल्यूशन रिलेशनशिप, इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप यानी जातिवर्तीय संबंध जो उद्विकासीय क्रमिक विकास है, bryophyta, thallophyta, bryophyta, pteridophyta, gymnos, angio में डाइकोट, फिर मोनोकोट, तो वो आपका है इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप, उद्विकासीय संबंधों पर सबसे Best आंसर है, सबसे अच्छा क्वेश्चन है। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 103, compared with the gametophyte of the bryophytes, the gametophyte of vascular plant tend to be. Bryophyte के गैमेटोफाइट की तुलना में संवहनी पादपों के गैमेटोफाइट होते हैं। तो ब्रायोफाइटा का गैमेटोफाइट मैन डोमिनेंट है, थैलस और राइजोइड। उसके बाद टेरिडोफाइटा का जो गैमेटोफाइट अल्टरनेट आता है बट उससे स्मॉल आता है और लेस ऑर्गेनाइज्ड, और उसमें जो एंथ्रिडी आर्किगोनिया है वो स्मॉलर होते हैं किससे, ब्रायोफाइटा से। कि ब्रायोफाइटा की आर्किगोनिया में तो six to eight neck canal cell होती है, वन एग सेल, ये neck canal cell six to eighteen हो सकती है, ठीक है। बट टेरिडोफाइटा की आर्किगोनिया में वन टू थ्री आपकी नेक एनाल सेल होती है। क्लियर? तो ये आप जानते हैं smaller and smaller sex organ आपका हो जाएगा। अच्छा क्वेश्चन है एग्जाम का। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 104, which one of the following is a correct statement, निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? तो देखिएगा antheridiophore and archegoniophore are present in pteridophyte, ये रॉन्ग हो जाएगा क्योंकि एंथ्रिडिया आर्किगोनिया डायरेक्ट प्रेजेंट होते हैं प्रोथैलस में, बट एंथ्रिडियोफोर और आर्किगोनियोफोर जो फिलामेंट है वो ब्रायोफाइट में ओनली थैलस पे। क्लियर? तो ये रॉन्ग स्टेटमेंट है। ओरिजिन यानी पुधानी दर और स्त्रीधानी दर ब्रायोफाइटा में होते हैं मार्केंसिया के थैलस में। टेरिडोफाइटा में जो प्रोथैलस होता है, तो प्रोथैलस जो हार्ट शेप्ड होता है टेरिडोफाइटा में, वहां पर सीधे ही आपके होते हैं एंथ्रिडिया एंड आर्किगोनिया जो वेंट्रल सरफेस पे होते हैं। क्लियर? जबकि वहां डोर्सल पे होते हैं। क्लियर? तो ये आपका रॉन्ग हो गया। Origin of seed habit can be traced in pteridophyte. First time कुछ हेटेरोस्पोर टेरिडोफाइट थे वहां पर प्रिकसर नेचर को ट्रेस हुई थी, ये आपका करेक्ट है। पूर्ववर्ती बीजी स्वभाव आया था। Pteridophyte gametophyte has a protonemal leafy, ये गलत बात है, ये तो ब्रायोफाइट के मोसेज में होता है जहां गैमेटोफाइट टू स्टेज रखता है, प्रोटोनिमल या फिर लीफी। फिर आप कहते हो कि in gymnosperm female gametophyte is free living, गलत बात, क्योंकि जिम्नो और एंजियो में तो gametophyte depend on parent sporophyte, कि जो युग्मोद्भिद होता है वो पैतृक स्पोरोफाइट पे डिपेंड होता है, तो यहाँ पर आपका करेक्ट सेकंड ही है। नेक्स्ट आप देखिएगा question number one five, one hundred five, isogamous condition with non flagellated, ये आ गया ना कि नॉन फ्लैजिलेटेड और सिमिलर साइज, तो नॉन फ्लैज आइसोगेमी, तो स्पायरोगायरा NEET 2013 और AIPMT 2014 का रिपीट क्वेश्चन, बहुत अच्छा क्वेश्चन पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। नेक्स्ट देखिएगा question number 106, select the wrong statement, गलत कथन को चुनिए। तो बेटा आपको क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ऐसे थ्योरी को मैनेज करते हुए और मस्त वाला पढ़ना है मेरे प्यारे बच्चों, बिल्कुल आपको ध्यान देना है, है ना, एनसीईआरटी के ऊपर, और आपको डाउट्स को क्लियर करते हुए आपको अच्छी सेल्फ स्टडी करनी है। DCM को करते करते आपको अच्छे मेजर पे आना है। Chlamydomonas exhibit both isogamy and anisogamy. Chlamydomonas एक जीनस है बेटा, क्लेमाइडोमोनास की तीन स्पीसीज होती है, क्लेमाइडोमोनास ब्राउनी, क्लेमाइडोमोनास पहले डिबेरिनम होता है आइसोगेमी, फिर क्लेमाइडोमोनास ब्राउनी एनाइसोगेमी और उगेमी भी करता है कोकीफेरा। तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का जो इवोल्यूशन सीक्वेंस है वो किसने शो की थी, क्लेमाइडोमोनास ने। अब देखिएगा कि isogamete are similar in structure, function and behaviour, correct है। Anisogamete differ either in structure, function और बिहेवियर, है ना, आप जानते correct. In oogamy female gamete is smaller and motile while male gamete is larger and non, गलत बात, उल्टा कर दिया, यहां मेल गैमेट स्मॉलर आता है और फीमेल गैमेट लार्जर आता है। भाई अंडयुग्मकी में नर युग्मक छोटा और गतिशील, मादा युग्मक स्थिर होता है ना, तो ये रॉन्ग हो गया आपका। तो यहां पर आंसर क्या हो गया आपसे, रॉन्ग स्टेटमेंट होना चाहिए। 106 का आपका आंसर क्या हो गया, 4। क्लियर। फिर आप देखिएगा बेटा कि नेक्स्ट अपन आपसे बात करते हैं, जो क्वेश्चन आपका है 107, read the following statement A E answer, निम्नलिखित कथनों ए और ई को पढ़ो, सही आपको बताना है। इन लीवरवर्ट जो ब्रायोफाइट में mosses and fern gametophyte are free living, सही है। लीवरवर्ट और मोसेज में तो मैन प्लांट बॉडी गैमेटोफाइट होती है, युग्मोद्भिद होती है, एन होती है। फर्न में युग्मोद्भिद स्वतंत्र जीवी, टेरिडोफाइटा में भी अल्टरनेट आता है लेकिन फ्री लिविंग होता है प्रोथलस, तो ये करेक्ट है। Gymnosperm and some fern are heterosporous, gymnosperm सारे सारे हेटेरोस्पोरस थे, कुछ फर्न भी हेटेरोस्पोरस है, ये भी करेक्ट है। और अपन कहते हैं कि भी sexual reproduction in Fucus, Volvox and Albugo is oogamous, ये भी करेक्ट है। भाई फ्यूकस में, वोल्वोक्स में और एल्बुगो में लैंगिक जनन ऊगेमी प्रकार का होता है, सही है। The sporophyte in liverwort is more elaborate than mosses, कि लिवरवर्ट में बीजाणुद्भिद मोसेज की तुलना में अधिक विस्तृत, गलत। मोसेज का ज्यादा विस्तृत होता है, ज्यादा एलाबोरेट होता है, फुट सीट और कैप्सूल में डिफरेंशिएट होता है। क्लियर है? तो आप समझ सकते हैं कि ये रॉन्ग स्टेटमेंट आपका हो गया। और both Pinus and Marchantia dioecious, गलत बात, ये मार्केंसिया डायोसियस है लेकिन पाइनस, पाइनस तो मोनोसियस है ना, पाइनस तो उभयलिंगाश्रयी, मार्केंसिया एकलिंगाश्रयी डायोसियस है और आपका साइकस डायोसियस है। यस, ये अच्छा क्वेश्चन कई बार NEET में आपका आ चुका है, अच्छा क्वेश्चन है। तो डी और ई रॉन्ग है। आपसे पूछे हैं कितने कथन सत्य हैं, ठीक है ना, तो आपसे राइट स्टेटमेंट पूछे, वो आपके तीन स्टेटमेंट हैं, तो फोर आंसर आपका हो जाएगा 107 का, ठीक है ना। और उसके बाद आप जानते हैं अपन बात करेंगे बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन की, अ, 108। तो देखिएगा कि जो 108 है कि algae used in preparation of ice cream and jellies are, शैवाल जो आइसक्रीम जेली में होते हैं जिलेडियम और ग्रेसिलेरिया, और वो एगार अगार देते हैं जो यूज आपकी होती है, बाकी आपका होगा ही नहीं। तो सेकंड आंसर आपका बहुत अच्छा है इसका, ये आपका आंसर हो गया। नेक्स्ट अपन लेते हैं, हाँ नेक्स्ट आप देखिएगा question number 109, which one of the following statement is wrong, निम्न में से कौन सा कथन गलत है, है ना बेटू। तो देखिएगा agar agar is obtained from Gelidium Gracilaria, ये सबसे ज्यादा बार आया क्वेश्चन है। एगार अगार जिलेडियम ग्रेसिलेरिया जो रेड एल्गी से ऑब्टेन्ड होता है, यस। फिर आप देखिएगा chlorella and spirulina are use as space food, अंतरिक्ष यात्री स्पेशली क्लोरेला, कभी कभी स्पाइरुलिना अंतरिक्ष रूप में प्रयुक्त करते हैं, ये भी करेक्ट है। Mannitol is store food in Rhodophyceae, Rhodophyceae का स्टोर फूड मैनिटोल है, ये रॉन्ग है, क्योंकि रोडोफाइसी के अंदर फ्लोरिडियन स्टार्च है, मैनिटोल जो एल्कोहलिक शुगर है वो ब्राउन एल्गी की है, तो मैनिटोल किसका है भाई, ब्राउन एल्गी का है, क्लियर। और algin and carrageen are product of algae, कि एल्जिन और कैरागिन है ना जो एल्गी के प्रोडक्ट है, कि एल्जिन तो ब्राउन एल्गी की सेल वॉल से और carrageen red algae. English NCERT में ये देखें बेटा, एल्जिन भूरे शैवाल और कैरागिन लाल शैवाल से प्राप्त होता है। हिंदी में वो लाइन थोड़ी सी गलत है तो आप अच्छे से देख लें, क्लियर। तो यहां से पूछा रॉन्ग, तो रॉन्ग आपका हो जाएगा थर्ड, क्लियर। नेक्स्ट आप देखिएगा क्वेश्चन नंबर 110, तो देखिए बेटा कि जो 110 टेन क्वेश्चन है, वहां के आपसे मैं बात करता हूं कि भाई algin can be obtained from, अभी बताया मैंने एल्जीन, एल्जिनेट ब्राउन एल्गी की सेल वॉल से, कैरागिन रेड एल्गी से होता है। क्लियर? तो ध्यान दीजिएगा question number 111, which of the following set of plant exhibit homospory. तो मैंने आपसे कहा था कि all bryophytes are homosporous, some pteridophyte are heterosporous, mostly pteridophyte भी होमोस्पोरस होते हैं, जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म ऑल आर हेटेरोस्पोरस। अब आप जानते हो कि टेरिडोफाइटा में M A double S I Masi, Marsilea, Azolla, Salvinia, Selaginella, Isoetes, इनको छोड़ दो, एक्सेप्ट these और होमोस्पोरस होते हैं। देखो इस ऑप्शन में सिलेजिनेला आ गया तो ये नहीं हो सकता, एजोला आ गया। इक्विसिटम, ड्रैप्टेरिस, लाइकोपोडियम ये करेक्ट हो जाएगा, होमोस्पोरस हैं सारे। यस, यहां सिलेजिनेला आ गया और यहां पर आपका साल्विनिया आ गया। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 112, which one is wrongly match, कौन सा एक गलत मिलान है? यूनिफ्लेजिलेटेड गैमिट पोलीसाइफोनिया, ये रॉन्ग हो गया भाई, क्योंकि ध्यान देना बेटा, एक तो साइनोबैक्टीरिया बीजीए और एक रेड एल्गी के लाइफ में कोई भी मोटाइल स्टेज नहीं है, कोई भी चल अवस्था नहीं होती है, फ्लैजिला पॉसिबल ही नहीं है, ना तो उनकी वेजिटेटिव स्टेज, वेजिटेटिव स्टेज कायिक अवस्था में नहीं होता, ना उनका एसेक्सुअल स्पोर नहीं होता है, और गैमिट भी मोटाइल नहीं होता, फ्लैजिला नहीं होता है। तो यहाँ पोलीसाइफोनिया रेड एल्गी ये रॉन्ग हो गया, वहां तो नॉन मोटाइल गैमिट है। Biflagellate zoospore brown algae ये करेक्ट है, गेमा कप मार्केंसिया करेक्ट है, यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म क्लोरेला करेक्ट है, एक उसकी जीव है क्लोरेला। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 113, lichen are the good indicator of air pollution. SO2 के प्रति वो बहुत ही ज्यादा सेंसिटिव होते हैं, तो एयर पोल्यूशन आपका हो जाएगा वन आपका हो जाएगा। नेक्स्ट आप देख लीजिएगा कि question 114, which of the following has haploid type of nucleus, कि निम्न में से कौन सा अगुणित प्रकार का केंद्रक है? तो हैप्लोइड न्यूक्लियस साइकस में है, साल्विनिया में है, फ्यूनेरिया में है या फिर फ्यूकस में। तो देखो ये तो जिम्नोस्पर्म है, main plant body sporophytic two N, Salvinia pteridophyte में टू एन होती है, फाइकस एंजियोस्पर्म है, बरगद जो फ्यूकस, मान लो फ्यूकस भी टू एन होता है, ये फ्यूकस है, फ्यूकस भी क्या होता है टू एन होता है। तो फ्यूनेरिया जो मॉस है उसका मेन प्लांट बॉडी गैमेटोफाइट होता है, तो थर्ड आपका आंसर हो गया। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 115, which of the following are example of unicellular algae, निम्न में से कौन सा एकोस के शैवाल का उदाहरण है? इस क्वेश्चन में बेटा आपको ध्यान देना है कि ये जो फोर्थ ऑप्शन है ये है बोथ फर्स्ट एंड थर्ड, इसको फर्स्ट एंड थर्ड करना भाई, बोथ फर्स्ट एंड थर्ड ये कर लेना। आप देखिएगा क्लेमाइडोमोनास और क्लोरेला यूनिसेलुलर ग्रीन एल्गी हैं, क्लेमाइडोमोनास और क्लोरेला एकोस के रेशे वाला, तो बोथ वन एंड थ्री आपका आंसर फोर हो जाएगा। क्लियर? ये आपको सुधार करना है, पेपर में हो सकता है कि वन और टू हो गया होगा। क्लियर? और एक ऑनलाइन में आपको बात करता हूं, जो क्वेश्चन नंबर 26 था तो वहां इंग्लिश को कंसिडर करना है। यस, ये दो आप जानते हो पेपर में आपको मिल सकता है, तो आपको मैंने ऑनलाइन में पूरा कंप्लीट अच्छे से बताया है। और भी कोई डाउट हो तो मेरे मोबाइल नंबर nine four six one three five seven nine four six पे आप अच्छे से पूछें बेटा।
क्लियर है ना? आप ध्यान देकर आंसर कंसेप्ट, ऐसे नहीं कि जबरदस्ती आप दिमाग लगाएं, इतने अच्छे क्वेश्चंस बनाए, कंसेप्ट भी सिखाएंगे, CLC आपके साथ है। क्लियर? अब आप नेक्स्ट देखिएगा question number 116, which of the following are not considered in five kingdom system of classification, कि पांच जगत में किसको इंक्लूड नहीं किया गया। भाई जो भी फर्स्ट लिविंग थे बैक्टीरिया से लेकर एंजियोस्पर्म तक और सारे एनिमल्स को इंक्लूड किया गया, बट वायरस विरोइड तो एसेलुलर पार्टिकल है, नॉन लिविंग है, और लाइकेन, तो वायरस विरोइड और लाइकेन को इंक्लूड तो ऑल द अबव। ये अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम का क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन हो सकता है, इनसेट एग्जाम्पलर से है। Question 117, pigment in Phaeophyceae, Phaeophyceae में वर्ण कौन से हैं भाई? क्लोरोफिल एसी और फ्यूकोजेंथिन जेंथोफिल, तो ऑल ऑफ दीज हो गए, बार बार अपन आपको बता चुके हैं। और ये एल्गी के पिगमेंट, स्टोर फूड, ये तो वैसे भी आपको अच्छे से करना है। Question number 118, Marchantia is example of, Marchantia निम्न में किसी एक का उदाहरण है, मोसेज, लीवरवर्ट, स्पिनोप्सिडा। तो रिक्सिया मार्केंसिया क्या है बेटा? लीवरवर्ट है। यस, तो आप जानते हो जो 118 क्वेश्चन है वहां पर आपका जो आंसर है 118 का, मैं आपको बता दूं कि वो फर्स्ट, वो सेकंड आंसर आपका है, वो मार्केंसिया इज एग्जाम्पल ऑफ, तो मार्केंसिया क्या है बेटा? लीवरवर्ट आपका है। क्लियर, ये बात है। इसके बाद में आप समझ सकते हो कि नेक्स्ट हम आपसे बात करते हैं कि भाई यहां पर question number 119, the correct sequence of evolution is, तो आप कहते हैं कि जैसे ब्रायोफाइटा है, टेरिडोफाइटा है, क्लियर, और जिम्नोस्पर्म और डाइकोट मोनोकोट सबसे Best सीक्वेंस ये है, फर्स्ट आंसर आपका हो जाएगा। क्लियर, नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है 120, लास्ट क्वेश्चन, तो मस्त तरीके से देखिएगा, read the following statement and select the correct option. एक सौ निम्नलिखित कथनों को पढ़िए और सही विकल्प का आपको चयन करना। Gymnosperm do not show xerophytic character, अनावृत बीजी मरुद्वीप लक्षण नहीं दर्शाते, ये रॉन्ग हो गया, क्योंकि वहां तो जो निडल शेप लीफ होती है, थिक क्यूटिकल, वो सारे जीरोफाइटिक एडेप्टेशन है। In Cycas coralloid root are associated with mycorrhiza, ये भी करेक्ट है, ये भी ये रॉन्ग है। फिर in conifer needle like leaves reduce the surface area, ये करेक्ट है। ऑल जिम्नोस्पर्म आर हेटेरोस्पोरस, ये भी करेक्ट है। तो यहां देखिएगा बेटा कि भाई कितने स्टेटमेंट आपके करेक्टर, कितने इनकरेक्ट हैं। तो gymnosperm do not show xerophytic, ये रॉन्ग हो गया ना। In Cycas coralloid root are associated with mycorrhiza, ये रॉन्ग हो गया भाई, सॉरी सॉरी ये रॉन्ग हो गया। साइकस में प्रवाल मूलें माइकोराइजा से संबंधित नहीं, नहीं प्रवाल मूलें तो आप जानते हो कि वहां पर साइनोबैक्टीरिया से रिलेट होती है, वो तो आपका माइकोराइजा पाइनस में फंगस के साथ बनता है ना, ये भी आपका रॉन्ग हो गया। फिर in conifer needle like leaves reduce surface area correct है, ये भी करेक्ट है। तो दो करेक्ट है दो इनकरेक्ट है, फर्स्ट आपका आंसर हो गया। तो ये अपना देखिए बेटा पेपर था जिसमें surrounding informations, NCERT, previous year question, exemplar सबको इंक्लूड करके थोड़ा इधर उधर की इंफॉर्मेशन डाइवर्सिटी में आ जाती है, तो अच्छे से करना है। फिर भी लाइफ साइकिल पैटर्न में और कहीं पर भी आपको दिक्कत है तो जो बच्चे यहाँ ऑफलाइन है, सीएलसीएन है, वो अपन बात रही कल बेटा नाइन थर्टी, साढ़े नौ बजे आप आ जाएं, आपको सिखा दिए जाएंगे या फिर क्लास में आकर मैं बता दूंगा। और जो बच्चे ऑनलाइन हैं वो मेरा नंबर नोट कर लें, nine four six one three five seven nine four six. Life cycle pattern को या प्लोइडी लेवल को बहुत अच्छे से पढ़े, गुणिता स्तर को उनको थोड़ा दिमाग लगाकर पढ़ें कि वेजिटेटिव बॉडी, कायिक शरीर क्या होता है, मैन प्लांट बॉडी क्या है, फिर रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर क्या आती है, फिर अल्टरनेट क्या आता है। और दो जगह प्लोइडी चेंज करती है, जहां स्पोरिक मियोसिस होता है तो spore mother cell last cell है स्पोरोफिटिक जनरेशन की, बीजाणुद्युत पीढ़ी की, और स्पोर फर्स्ट सेल है गैमेटोफिटिक की, फिर गैमेटोफिटिक क्या होता है, फिर गैमेट लास्ट है, गैमेट का फ्यूजन के बाद वापस जाइगोट आपका स्पोरोफिटिक। बट ब्रायोफाइटा के अंदर मैन डोमिनेंट आपका गैमेटोफिटिक होता है, एन है माइटोसिस गैमेट सेक्स ऑर्गन भी एन है और माइटोसिस गैमेट, फिर फ्यूजन होने के बाद फूड सीटा कैप्सूल जो आपका स्पोरोफिटिक है वो डिपेंड है गैमेटोफिटिक पर। और टेरिडोफाइटा जिम्नो और एंजियो में मैन डोमिनेंट स्पोरोफिटिक होता है, बट टेरिडोफाइटा में डोमिनेंट स्पोरोफिटिक है, अल्टरनेट गैमेटोफिटिक फ्री लिविंग है। जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म में मैन डोमिनेंट आपका स्पोरोफिटिक है, अल्टरनेट आपका गैमेटोफिटिक है, जो डिपेंड होता है स्पोरोफिटिक पर, कहां, जिम्नो और एंजियो के अंदर। अब आप जानते हो कि जिम्नोस्पर्म में वहां मेल कौन फीमेल कौन, जैसे भाई कायिक वृद्धि हो जाती है, वेजिटेटिव ग्रोथ हो जाती है, रूट स्टेम लीफ, तो एंजियोस्पर्म जहां फ्लावर आते हैं वहां जिम्नोस्पर्म में मेल कौन फीमेल कौन आते हैं, बस male cone male flower, female cone female flower की एनालोगस होता है बस। फिर माइक्रोस्पोरोफिल, मेगास्पोरोफिल, वही स्पोरेंजिया, वो सारी चीजें आपकी होती है। फिर भी कहीं भी डाउट हो तो आप मेरे number nine four six one three five seven nine four six बार बार बता रहा हूँ, आप मेरे से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। CLC आप समझ सकते हैं कि आपके साथ है। अंतिम उड़ान आपको लेनी है बेटा और अपने सपनों को साकार करना है। Best रैंक आपको 2022 की देनी है। हम साथ आपके मेजर को और भी अच्छे लेवल पे हम आपको देंगे। और अभी तो फिर दंगल वाले जो मेजर आएंगे लास्ट वाले वहां पर और अच्छे से, मैं कहता हूं मेजर में अभी दिमाग नहीं लगाएं, आप डेली पेपर्स को या डेली टॉपिक को इतना मस्त करें, लाइन टू लाइन क्लियर करें, डाउट नहीं रखें और कॉन्फिडेंटली रात को सात से बारह और दिन में सात से बारह का ये जो सेल्फ स्टडी कैंप या सेल्फ स्टडी का जो पैटर्न है उसको परफेक्टली लिखकर यूज करें बेटा। जो कहा जाए ऐसे नहीं इधर उधर से कभी कौन सा टॉपिक पढ़ लिया कभी कौन सा पढ़ लिया, ऐसा आपको नहीं करना है। तो थैंक यू, जय जय CLC.